यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक, अध्याय 26 यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक, अध्याय 26 योशिय्याह के पुत्र यहूदा के राजा यहोयाकीम के राज्य के आरंभ में यहोवा की ओर से यह वचन पहुँचा कि यहोवा यो कहता है कि यहोवा के भवन के आँगन में खड़ा होकर यहूदा के सब नगरों के लोगों के सामने जो यहोवा के भवन में दंडवत करने को आए हैं, ये वचन कह दे कि जिनके विषय उनसे कहने की आज्ञा मैं तुझे देता हूँ। उनमें से कोई वचन मत रख छोड़। संभव है कि वे सुनकर अपनी बुरी चाल से फिरे और मैं उनकी उस हानि से जो उनके बुरे कामों के कारण करने की कल्पना करता हूँ, पछताऊँगा। इसलिए तू उनसे कह, यहोवा यो कहता है कि यदि तुम मेरी सुनकर मेरी व्यवस्था के अनुसार जो मैंने तुमको सुना दी है, न चलो और मेरे दास भविष्यवक्ताओं के वचनों पर कान लगाओगे, जिन्हें मैं तुम्हारे पास बड़ा यत्न करके भेजता आया हूँ, परंतु तुमने उनकी नहीं सुनी तो मैं इस भवन को शिलो के समान उजाड़ कर दूँगा और इस नगर का ऐसा सत्यानाश कर दूँगा कि पृथ्वी की सारी जातियों के लोग उसकी उपमा दे देकर शाप दिया करेंगे। जब यिर्मयाह ने ये वचन यहोवा के भवन में कहे, तब याजक और भविष्यवक्ता और सब साधारण लोग सुन रहे थे। और जब यिर्मयाह सब कुछ जिसे सारी प्रजा से कहने की आज्ञा यहोवा ने दी थी कह चुका, तब याजकों और भविष्यवक्ताओं और साधारण लोगों ने यह कहकर उसको पकड़ लिया कि निश्चय तेरा प्राण दंड होगा। तूने यहोवा के नाम से क्यों यह भविष्यवाणी की कि यह भवन शिलो के समान उजाड़ हो जाएगा और यह नगर ऐसा उजड़ेगा कि उसमें कोई न रह सकेगा। इतना कहकर सब साधारण लोगों ने यहोवा के भवन में यिर्मयाह के विरुद्ध भीड़ लगाई। यह बातें सुनकर यहूदा के हाकिम राजा के भवन से यहोवा के भवन में चढ़ गए और उसके नए फाटक पर बैठ गए। तब याजकों और भविष्यवक्ताओं ने हाकिमों और सब लोगों से कहा, यह मनुष्य प्राणदंड के योग्य है, क्योंकि इसने इस नगर के विरुद्ध ऐसी भविष्यवाणी की है कि जिसे तुम भी अपने कानों से सुन चुके हो। तब यिर्मयाह ने सब हाकिमों और सब लोगों से कहा, जो वचन तुमने सुने हैं, उसे यहोवा ही ने मुझे इस भवन और इस नगर के विरुद्ध भविष्यवाणी की रीति पर कहने के लिए भेज दिया है। इसलिए अब अपना चाल चलन और अपने काम सुधारो और अपने परमेश्वर यहोवा की बात मानो। तब यहोवा उस विपत्ति के विषय में जिसकी चर्चा उसने तुमसे की है, पछताएगा। देखो, मैं तुम्हारे वश में हूँ। जो कुछ तुम्हारी दृष्टि में भला और ठीक हो, वही मेरे साथ करो। पर यह निश्चय जानो कि यदि तुम मुझे मार डालोगे तो अपने को और इस नगर को और इसके निवासियों को निर्दोष के हत्यारे बनाओगे, क्योंकि सचमुच यहोवा ने मुझे तुम्हारे पास ये सब वचन सुनाने के लिए भेजा है। हाकिमों और सब लोगों ने याजकों और नबियों से कहा, यह मनुष्य प्राणदंड के योग्य नहीं, क्योंकि उसने हमारे परमेश्वर यहोवा के नाम से हमसे कहा है। और देश के पुरनियों में से कितनों ने उठकर प्रजा की सारी मंडली से कहा, यहूदा के राजा हिजकिय्याह के दिनों में मोर सेती मिकायाह भविष्यवाणी करता था। उसने यहूदा के सारे लोगों से कहा, सेनाओं का यहोवा यो कहता है कि सिय्योन जोत कर खेत बनाया जाएगा और यरूशलेम खंडहर हो जाएगा और भवन वाला पर्वत जंगली स्थान हो जाएगा। क्या यहूदा के राजा हिजकिय्याह ने वा किसी यहूदी ने उसको कहीं मरवा डाला? क्या उस राजा ने यहोवा का भय न माना और उससे विनती न की? और तब यहोवा ने जो विपत्ति उन पर डालने के लिए कहा था, उसके विषय क्या वह न पछताया? ऐसा करके हम अपने प्राणों की बड़ी हानि करेंगे। फिर शमायाह का पुत्र उरिय्याह नाम किर्यत्यारीम का एक पुरुष यहोवा के नाम से भविष्यवाणी करता था, और उसने भी इस नगर और इस देश के विरुद्ध ठीक ऐसी ही भविष्यवाणी की, जैसी यिर्मयाह ने अभी की है। और जब यहोयाकीम राजा और उसके सब वीरों और सब हाकिमों ने उसके वचन सुने, तब राजा ने उसे मरवा डालने का यत्न किया और उरिय्याह यह सुनकर डर के मारे मिस्र को भाग गया। तब यहोयाकीम राजा ने मिस्र को लोग भेजे, अर्थात अकबोर के पुत्र एलनातान को कितने और पुरुषों के समेत मिस्र को भेजा, और वे उरिय्याह को मिस्र से निकालकर यहोयाकीम राजा के पास ले आए, और उसने उसे तलवार से मरवाकर उसकी लोथ को साधारण लोगों की कब्रों में फेंक दिया। परंतु शापान का पुत्र अहीकाम यिर्मयाह का सहायता करने लगा, और वह लोगों के वश में वध के लिए नहीं दिया गया। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय सत्ताईस। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय सत्ताईस।
योशिय्याह के पुत्र यहूदा के राजा यहोयाकीम के राज्य के आरंभ में यहोवा की ओर से यह वचन यिर्मयाह के पास पहुँचा कि बंधन और जुए बनवाकर अपनी गर्दन पर रख। तब उन्हें एदोम और मोआब और अम्मोन और सोर और सिदोन के राजाओं के पास उन दूतों के हाथ भेजना, जो यहूदा के राजा सिदकिय्याह के पास यरूशलेम में आए हैं, और उनको उनके स्वामियों के लिए यह कहकर आज्ञा देना कि इस्राएल का परमेश्वर सेनाओं का यहोवा यो कहता है कि अपने अपने स्वामी से यो कहो कि पृथ्वी को और पृथ्वी पर के मनुष्यों और पशुओं को अपनी बड़ी शक्ति और बढ़ाई हुई भुजा के द्वारा मैंने बनाया, और जिस किसी को मैं चाहता हूँ उसी को मैंने उन्हें दिया है। अब मैं ये सब देश अपने दास बाबुल के राजा नबूकदनेस्सर को आप ही दे दिया है, और मैदान के जीव जंतुओं को भी मैंने उसे दिया है कि वे उसके अधीन रहे। और ये सब जातियाँ उसके और उसके बाद उसके बेटे और पोते के अधीन उस समय तक रहेंगी जब तक उसके भी देश का शुभ दिन न आए। और बहुत सी जातियाँ और बड़े बड़े राजा उससे अपनी सेवा करवाएँगे। सो जो जाति व राज्य बाबुल के राजा नबूकदनेस्सर के अधीन न हो और उसका जुआ अपनी गर्दन पर न ले ले, उस जाति को मैं तलवार, महँगी और मरी का दंड उस समय तक देता रहूँगा जब तक उसको उसके हाथ के द्वारा मिटा न दूँ। यहोवा की यह वाणी है। इसलिए तुम लोग अपने भविष्यवक्ताओं और भावी कहने वालों और टोन्हों और तांत्रिकों की ओर चित्त मत लगाओ, जो तुमसे कहते हैं कि तुमको बाबुल के राजा के अधीन नहीं होना पड़ेगा, क्योंकि वे तुमसे झूठी भविष्यवाणी करते हैं, जिससे तुम अपने अपने देश से दूर हो जाओ और मैं आप तुमको दूर करके नष्ट कर दूँ। परंतु जो जाति बाबुल के राजा का जुआ अपनी गर्दन पर लेकर उसके अधीन रहेगा, उसको मैं उसी देश में रहने दूँगा और वह उसमें खेती करती हुई बसी रहेगी। यहोवा की यही वाणी है। और यहूदा के राजा सिदकिय्याह से भी मैंने ऐसी बात कही कि अपनी प्रजा समेत तू बाबुल के राजा का जुआ अपनी गर्दन पर ले और उसके और उसकी प्रजा के अधीन रहकर जीवित रह। जब यहोवा ने उस जाति के विषय जो बाबुल के राजा के अधीन न हो यह कहा है कि वह तलवार, महँगी और मरी से नाश होगी, तो फिर तू अपनी प्रजा समेत क्यों मरना चाहता है जो भविष्यवक्ता तुझसे कहते हैं कि तुझको बाबुल के राजा के अधीन हो जाना न पड़ेगा, उनकी मत सुन, क्योंकि वे तुझसे झूठी भविष्यवाणी करते हैं। यहोवा की यह वाणी है कि मैंने उन्हें नहीं भेजा, वे मेरे नाम से झूठी भविष्यवाणी करते हैं, और इसका फल यही होगा कि मैं तुझको देश से निकाल दूँगा, और तू उन नबियों समेत जो तुझसे भविष्यवाणी करते हैं, नष्ट हो जाएँगे। फिर याजकों और साधारण लोगों से भी मैंने कहा, यहोवा यो कहता है कि तुम्हारे जो भविष्यवक्ता तुमसे यह भविष्यवाणी करते हैं कि यहोवा के भवन के पात्र अब शीघ्र ही बाबुल से लौटा दिए जाएँगे। उनके वचनों की ओर कान मत धरो, क्योंकि वे तुमसे झूठी भविष्यवाणी करते हैं। उनके मत सुनो। बाबुल के राजा के अधीन होकर और उसकी सेवा करके जीवित रहो। यह नगर क्यों उजाड़ हो जाए? और यदि वे भविष्यवक्ता भी हो और यहोवा का वचन उनके पास हो तो वे सेनाओं के यहोवा से विनती करे कि जो पात्र यहोवा के भवन में और यहूदा के राजा के भवन में और यरूशलेम में रह गए हैं, वह बाबुल न जाए। सेनाओं का यहोवा यो कहता है कि जो खंबे और पीतल की नांद, गंगाल और कुर्सियाँ और पात्र इस नगर में रह गए हैं, जिन्हें बाबुल का राजा नबूकदनेस्सर उस समय न ले गया, जब वह यहोयाकीम के पुत्र यहूदा के राजा यकोन्याह को और यहूदा और यरूशलेम के सब कुलीनों को बंधुआ करके यरूशलेम से बाबुल को ले गया था। जो पात्र यहोवा के भवन में और यहूदा के राजा के भवन में और यरूशलेम में रह गए हैं, उनके विषय में इसराइल का परमेश्वर सेनाओं का यहोवा यो कहता है कि वे भी बाबुल में पहुँच जाएँगे और जब तक मैं उनकी सुधि न लूँ, तब तक वही रहेंगे और तब मैं उन्हें लाकर इस स्थान में फिर रख दूँगा। यहोवा की यही वाणी है। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक, अध्याय 28 यिर्मयाह अध्याय 28 फिर उसी वर्ष के, अर्थात यहूदा के राजा सिदकिय्याह के राज्य के चौथे वर्ष के पाँचवें महीने में अज्जूर का पुत्र हनन्याह, जो गिबोन का एक भविष्यवक्ता था, उसने मुझसे यहोवा के भवन में याजकों और सब लोगों के सामने कहा, इसराइल का परमेश्वर सेनाओं का यहोवा यो कहता है कि मैंने बाबुल के राजा के जुए को तोड़ डाला है। यहोवा के भवन के जितने पात्र बाबुल का राजा नबूकदनेस्सर इस स्थान से उठाकर बाबुल ले गया, उन्हें मैं दो वर्ष के भीतर फिर इस स्थान में ले आऊँगा।
और यहूदा के राजा यहोयाकीम का पुत्र यकोन्याह और सब यहूदी बंधुए जो बाबुल को गए हैं, उनको भी मैं इस स्थान में लौटा ले आऊँगा, क्योंकि मैंने बाबुल के राजा के जुए को तोड़ दिया है। यहोवा की यही वाणी है। यिर्मयाह नबी ने हनन्याह नबी से याजकों और उन सब लोगों के सामने जो यहोवा के भवन में खड़े हुए थे कहा, आमीन। यहोवा ऐसा ही करे, जो बातें तूने भविष्यवाणी करके कही है कि यहोवा के भवन के पात्र और सब बंधुए बाबुल से इस स्थान में फिर आएँगे, उन्हें यहोवा पूरा करे। तो भी मेरा यह वचन सुनो, जो मैं तुम्हें और सब लोगों को कह सुनाता हूँ। जो भविष्यवक्ता प्राचीन काल से मेरे और तेरे पहले होते आए थे, उन्होंने तो बहुत से देशों और बड़े बड़े राज्यों के विरुद्ध युद्ध, विपत्ति और मरी के विषय भविष्यवाणी की थी। जो भविष्यवक्ता कुशल के विषय भविष्यवाणी करे, जो जब उस बात का पूरा हो, तब ही उस भविष्यवाणी के विषय यह निश्चय हो जाएगा कि यह सचमुच यहोवा का भेजा हुआ है। तब हनन्याह भविष्यवक्ता ने उस जुए को जो यिर्मयाह भविष्यवक्ता की गर्दन पर था उतार कर तोड़ दिया और हनन्याह ने सब लोगों के सामने कहा, यहोवा यो कहता है कि इसी प्रकार से मैं पूरे दो वर्ष के भीतर बाबुल के राजा नबूकदनेस्सर के जुए को सब जातियों की गर्दन पर से उतार कर तोड़ दूँगा। तब यिर्मयाह भविष्यवक्ता चला गया। जब हनन्याह भविष्यवक्ता ने यिर्मयाह भविष्यवक्ता की गर्दन पर से जुआ उतार कर तोड़ दिया, उसके बाद यहोवा का यह वचन यिर्मयाह के पास पहुँचा कि जाकर हनन्याह से यह कहा कि यहोवा यो कहता है कि तूने काठ का जुआ तो तोड़ दिया, परंतु ऐसा करके तूने उसकी संति लोहे का जुआ बना दिया है, क्योंकि इसराइल का परमेश्वर सेनाओं का यहोवा यो कहता है कि मैं इन सब जातियों की गर्दन पर लोहे का जुआ रखता हूँ कि बाबुल का राजा नबूकदनेस्सर के अधीन रहे और इनको उसके अधीन होना पड़ेगा और मैदान के जीव जंतु भी मैं उसके वश में कर देता हूँ। और यिर्मयाह नबी ने हनन्याह नबी से यह भी कहा कि हे हनन्याह, देख, यहोवा ने तुझे नहीं भेजा, तूने इन लोगों को झूठी आशा दिलाई है, इसलिए यहोवा तुझसे यो कहता है कि देख, मैं तुझको पृथ्वी के ऊपर से उठा दूँगा, इसी वर्ष में तू मरेगा, क्योंकि तूने यहोवा की ओर से फिरने की बातें कही है। इस वचन के अनुसार हनन्याह उसी वर्ष के सातवें महीने में मर गया। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय उनतीस। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय उनतीस।
यिर्मयाह नबी ने इस आशय की पत्री उन पुरनियों और भविष्यवक्ताओं और साधारण लोगों के पास भेजी थी, जो बंधुओं में से बचे थे, जिनको नबूकदनेस्सर यरूशलेम से बाबुल को ले गया था। यह पत्री उस समय भेजी गई जब यकुन्याह राजा और राजमाता और खोजे और यहूदा के हकीम और लोहार आदि कारीगर यरूशलेम से चले गए थे। यह पत्री शापान के पुत्र एलासा और हिल्किय्याह के पुत्र गमर्याह के हाथ भेजी गई, जिन्हें यहूदा के राजा सिदकिय्याह ने बाबुल के राजा नबूकदनेस्सर के पास बाबुल को भेजा। जितने लोगों को मैंने यरूशलेम से बंधुआ करके बाबुल में पहुँचा दिया, उन सबों से इस्राएल का परमेश्वर सेनाओं का यहोवा यो कहता है कि घर बनाकर उसमें बस जाओ और बारियाँ लगाकर उनके फल खाओ, ब्याह करके बेटे बेटियाँ जन्माओ और अपने बेटों के लिए स्त्रियाँ ब्याह लो और अपनी बेटियाँ पुरुषों को ब्याह दो कि वे भी बेटे बेटियाँ जन्माए और वहाँ घटो नहीं, वरन बढ़ते जाओ। और जिस नगर में मैंने तुमको बंधुआ करके भेज दिया है, उसके कुशल का यत्न किया करो और उसके हित के लिए यहोवा से प्रार्थना किया करो, क्योंकि उसके कुशल रहने से तुम भी कुशल के साथ रहोगे। इस्राएल का परमेश्वर, सेनाओं का यहोवा तुमसे यो कहता है कि तुम्हारे जो भविष्यवक्ता और भावी कहने वाले तुम्हारे बीच में हैं, वह तुमको बहकाने न पाए। और जो स्वप्न वे तुम्हारे निमित्त देखते हैं, उनकी ओर कान मत धरो, क्योंकि वे मेरे नाम से तुमको झूठी भविष्यवाणी सुनाते हैं। मुझ यहोवा की यह वाणी है कि मैंने उन्हें नहीं भेजा। यहोवा यो कहता है कि बाबुल के सत्तर वर्ष पूरे होने पर मैं तुम्हारी सुधि लूँगा और अपना यह मन भावना वचन कि मैं तुम्हें इस स्थान में लौटा ले आऊँगा पूरा करूँगा। क्योंकि यहोवा की यह वाणी है कि जो कल्पनाएँ मैं तुम्हारे विषय करता हूँ, उन्हें मैं जानता हूँ कि वे हानि की नहीं, वरन कुशल ही की है, और अंत में तुम्हारी आशा पूरी करूँगा। उस समय तुम मुझको पुकारोगे और आकर मुझसे प्रार्थना करोगे, और मैं तुम्हारी सुनूँगा, और तुम मुझे ढूंढोगे और पाओगे भी, क्योंकि तुम अपने संपूर्ण मन से मेरे पास आओगे। और यहोवा की यह वाणी है कि मैं तुमको मिलूँगा और बंधुआई से लौटा ले आऊँगा, और तुमको उन सब जातियों और स्थानों में से जिनमें मैंने तुमको बरबस कर दिया है, इकट्ठा करके इस स्थान में लौटा ले आऊँगा, जहाँ मैंने तुम्हें बंधुआ करवा के निकाल दिया है। यहोवा की यही वाणी है। तुम तो कहते हो कि यहोवा ने हमारे लिए बाबुल में भविष्यवक्ता प्रकट किया है। परंतु जो राजा दाऊद की गद्दी पर विराजमान है और जो प्रजा इस नगर में रहती है, अर्थात तुम्हारे जो भाई तुम्हारे संग बंधुआई में नहीं गए, उन सबों के विषय सेनाओं का यहोवा यह कहता है कि सुनो, मैं उनके बीच तलवार चलाऊँगा और महँगी करूँगा और मरी फैलाऊँगा और उन्हें ऐसे घिनौने अंजीरों के समान करूँगा जो निकम्मे होंगे। इस कारण खाए नहीं जाते और मैं तलवार, महँगी और मरी लिए हुए उनका पीछा करूँगा और ऐसा करूँगा कि वे पृथ्वी के राज्य राज्य में मारे मारे फिरेंगे और उन सब जातियों में जिनके बीच में मैं उन्हें बरबस कर दूँगा, उनकी ऐसी दशा करूँगा कि लोग उन्हें देखकर चकित होंगे और ताली बजाएँगे और उनका अपमान करेंगे और उनकी उपमा देकर श्राप दिया करेंगे। यहोवा की यह वाणी है कि यह इसके बदले में होगा कि जो वचन मैंने अपने दास भविष्यवक्ताओं के द्वारा उनके पास बड़ा यत्न करके कहला भेजे है, उनको उन्होंने नहीं सुना। यहोवा की यही वाणी है। इसलिए हे सारे बंधुओं, जिन्हें मैंने यरूशलेम से बाबुल को भेजा है, तुम उसका यह वचन सुनो। कोलायाह का पुत्र अहाब और मासेयाह का पुत्र सिदकिय्याह, जो मेरे नाम से तुमको झूठी भविष्यवाणी सुनाते हैं, उनके विषय इसराइल का परमेश्वर सेनाओं का यहोवा यो कहता है कि सुनो, मैं उनको बाबुल के राजा नबूकदनेस्सर के हाथ में कर दूँगा और वह उनको तुम्हारे सामने मार डालेगा। और सब यहूदी बंधुए जो बाबुल में रहते हैं, उनकी उपमा देकर यह शाप दिया करेंगे कि यहोवा तुझे सिदकिय्याह और अहाब के समान करे, जिन्हें बाबुल के राजा ने आग में भून डाला। इसका कारण यह है कि उन्होंने इस्राएलियों में मूर्ता के काम किए, अर्थात पराई स्त्रियों के साथ व्यभिचार किया और बिना मेरी आज्ञा पाए मेरे नाम से झूठे वचन कहे, और इसका जानने वाला और गवाह मैं आप ही हूँ। यहोवा की यह वाणी है। और नेहेलामी शमायाह से तू यह कह कि इसराइल के परमेश्वर यहोवा ने यो कहा है कि इसलिए कि तूने यरूशलेम के सब रहने वालों और सब याजकों और यासेयाह के पुत्र सपन्याह याजक को अपने ही नाम की इस आशय की पत्री भेजी कि यहोवा ने यहोयादा याजक के स्थान पर मुझे याजक ठहरा दिया, ताकि तू यहोवा के भवन में रखवाला होकर जितने वहाँ पागलपन करते हैं और भविष्यवक्ता बन बैठे हैं, उन्हें काठ में ठोके और उनके गले में लोहे के पट्टे डाले। सो यिर्मयाह अनातोती जो तुम्हारा भविष्यवक्ता बन बैठा है, उसको तूने क्यों नहीं घुड़का? उसने तो हम लोगों के पास बाबुल में यह कहला भेजा है कि बंधुआई तो बहुत काल तक रहेगी। सो घर बनाकर उसमें रहो और बारियाँ लगाकर उसमें फल खाओ। यह पत्री सपन्याह याजक ने यिर्मयाह भविष्यवक्ता को पढ़ सुनाई। तब यहोवा का यह वचन यिर्मयाह के पास पहुँचा कि सब बंधुओं के पास यह कहला भेज कि यहोवा नेहेलामी शमायाह के विषय यो कहता है कि शमायाह ने जो बिना मेरे भेजे तुमसे भविष्यवाणी की और तुमको झूठ पर भरोसा दिलाया है, इसलिए यहोवा यो कहता है कि सुनो, मैं उस नेहेलामी शमायाह और उसके वंश को दंड दिया चाहता हूँ। उसके घर में से कोई इन प्रजाओं में न रह जाएगा, और जो भलाई मैं अपनी प्रजा की करने वाला हूँ, उसको वह देखने न पाएगा, क्योंकि उसने यहोवा से फिर जाने की बातें कही है। यहोवा की यही वाणी है। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय तीस। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय तीस। यहोवा का वचन यिर्मयाह के पास पहुँचा, वह यह है। इसराइल का परमेश्वर यहोवा तुमसे यो कहता है कि जो वचन मैंने तुझसे कहे हैं, उन सबों को पुस्तक में लिख ले, क्योंकि यहोवा की यह वाणी है कि ऐसे दिन आते हैं कि मैं अपनी इस्राएली और यहूदी प्रजा को बंधुआई से लौटा लाऊँगा, और जो देश मैंने उनके पितरों को दिया था, उसमें उन्हें फेर ले आऊँगा, और वे फिर उनके अधिकारी होंगे। यहोवा का यही वचन है। जो वचन यहोवा ने इस्राएलियों और यहूदियों के विषय कहे थे, वह ये है। यहोवा यो कहता है कि थरथरा देने वाला शब्द सुनाई दे रहा है। शांति नहीं, भय ही है। पूछो तो भला और देखो, क्या पुरुष को भी कहीं जनने की पीड़ा उठती है? फिर क्या कारण है कि सब पुरुष जच्चा की नाई अपनी अपनी कमर अपने हाथों से दबाए हुए देख पड़ते हैं और सबके मुख फीके रंग के हो गए हैं? हाय हाय, वह दिन क्या ही भारी होगा।
उसके समान और कोई दिन नहीं। यह याकूब के संकट का समय तो होगा, परंतु वह उससे भी छुड़ाया जाएगा। और सेनाओं के यहोवा की यह वाणी है कि उस दिन मैं उसका रखा हुआ जुआ तुम्हारी गर्दन पर से तोड़ दूँगा और तुम्हारे बंधनों को टुकड़े टुकड़े कर डालूँगा और परदेशी फिर उससे अपनी सेवा न कराने पाएँगे। परंतु वे अपने परमेश्वर यहोवा और अपने राजा दाऊद की सेवा करेंगे, जिसको मैं उन पर राज्य करने के लिए ठहराऊँगा। इसलिए हे मेरे दास याकूब, तेरे लिए यहोवा की यह वाणी है कि मत डर और हे इस्राएल, विस्मित न हो, क्योंकि मैं दूर देश से तुझे और तेरे वंश को बंधुआई से देश से छुड़ा ले आऊँगा। तब याकूब लौटकर चैन और सुख से रहेगा और कोई उसको डराने न पाएगा। यहोवा की यह वाणी है कि मैं तुम्हारा उद्धार करने के लिए तुम्हारे संग हूँ। इसलिए मैं उन सब जातियों का जिनमें मैंने उन्हें तितर बितर किया है, अंत कर डालूँगा, परंतु तुम्हारा अंत न करूँगा। तुम्हारी ताड़ना मैं विचार करके करूँगा और तुम्हें किसी प्रकार से निर्दोष न ठहराऊँगा। यहोवा यो कहता है कि तेरे दुख की कोई और औषधि नहीं, और तेरी चोट गहरी और दुखप्रद है। तेरा मुकदमा लड़ने के लिए कोई नहीं, तेरा घाव बांधने के लिए न पट्टी न मलहम है। तेरे सब मित्र तुझे भूल गए, वे तुम्हारी सुधि नहीं लेते, क्योंकि तेरे बड़े अधर्म और भारी पापों के कारण मैंने शत्रु बनकर तुम्हें मारा, मैंने क्रूर बनकर तुम्हें ताड़ना दी। तू अपने घाव के मारे क्यों चिल्लाती है? तेरी पीड़ा की कोई औषधि नहीं। तेरे बड़े अधर्म और भारी पापों के कारण मैंने तुझसे ऐसा व्यवहार किया है, परंतु जितने तुझसे अब खाए लेते हैं, वह आप ही खाए जाएँगे, और तेरे द्रोही आप सब के सब बंधुआई में जाएँगे, और तेरे लूटने वाले आप लूटेंगे, और जितने तेरा धन छीनते हैं, उनका धन मैं छिनवाऊँगा। यहोवा की यह वाणी है कि मैं तेरा इलाज करके तेरे घावों को चंगा करूँगा। तेरा नाम ठुकराई हुई पीड़ा है, और लोग कहते हैं कि वह तो सियोन है, उसकी चिंता कौन करे।
यहोवा कहता है कि मैं यहूदा के तंबू को बंधुआई से लौटाता हूँ और उसके घरों पर दया करूँगा और नगर अपने ही खंडर पर फिर बसेगा और राजभवन पहली रीति के अनुसार बस जाएगा और वहाँ से धन्य कहने और आनंद करने का शब्द सुनाई पड़ेगा और मैं उनका विभव बढ़ाऊँगा। वे थोड़े न होंगे, फिर उनके लड़के बाले प्राचीन काल के समान होंगे और उनकी मंडली मेरे सामने स्थिर रहेगी और जितने उन पर अंधेर करते हैं, उनको मैं दंड दूँगा और उनका महापुरुष उन्हीं में से होगा और उन पर जो प्रभुता करेगा, वह उन्हीं में से उत्पन्न होगा और मैं उसे अपने समीप बुलाऊँगा और वह मेरे समीप आ भी जाएगा, क्योंकि कौन है जिसने अपने प्राणों पर खेला है? यहोवा की यही वाणी है। उस समय तुम मेरी प्रजा ठहरोगी और मैं तुम्हारा परमेश्वर ठहरूँगा। यहोवा की जलजलाहट की आंधी चल रही है। वह अति प्रचंड आंधी है और वह दुष्टों के सिर पर ज़ोर से लगेगी। जब तक यहोवा अपना काम न कर चुके और अपनी युक्तियों को पूरी न कर चुके, तब तक उसका भड़का हुआ क्रोध शांत न होगा। अंत के दिनों में तुम इस बात को समझ सकोगे। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय इकतीस। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय इकतीस। उन दिनों में मैं सारे इस्राएली कुलों का परमेश्वर ठहरूँगा और वे मेरी प्रजा ठहरेगी। यहोवा की यही वाणी है। यहोवा यो कहता है कि जो प्रजा तलवार से बच निकली, जंगल में उन पर अनुग्रह हुआ। मैं इसराइल को विश्राम देने के लिए तैयार हुआ। यहोवा ने मुझे दूर से दर्शन देकर कहा है कि मैं तुझसे सदा प्रेम रखता आया हूँ। इस कारण मैंने तुझ पर करुणा करके खींच लिया है। हे इस्राएली, कुमारी कन्या, मैं तुम्हें फिर बसाऊँगा। वहाँ तू फिर सिंगार करके डफ बजाने लगेगी और आनंद करने वालों के बीच में नाचती हुई निकलेगी। तू शोमरोन के पहाड़ों पर अंगूर की बारियाँ फिर लगाएगी और जो उन्हें लगाएँगे, वे उनके फल भी खाने पाएँगे। क्योंकि ऐसा दिन आएगा जिसमें एप्रैम के पहाड़ी देश के पहरुए पुकारेंगे कि उठो, हम अपने परमेश्वर यहोवा के पास सिय्योन को चले, क्योंकि यहोवा यो कहता है कि याकूब की श्रेष्ठ जाति के कारण आनंद से जय जयकार करो। फिर ऊँचे शब्द से स्तुति करो और कहो कि हे यहोवा, अपनी प्रजा इसराइल के बचे हुए लोगों का भी उद्धार कर। मैं उनको उत्तर देश से ले आऊँगा और पृथ्वी के कोने कोने से इकट्ठा करूँगा और उनके बीच अंधे, लंगड़े, गर्भवती और जच्चा स्त्रियाँ भी आएँगी। एक बड़ी मंडली यहाँ लौट आएगी। वे आँसू बहाते हुए आएँगे और गिड़गिड़ाते हुए मेरे द्वार पर पहुँचाए जाएँगे और मैं उन्हें नदियों के किनारे किनारे से और ऐसे चौरस मार्ग से ले आऊँगा जिससे वे ठोकर न खाने पाएँगे, क्योंकि मैं इसराइल का पिता हूँ और एप्रैम मेरा जेठा है। हे जाति जाति के लोगों, यहोवा का वचन सुनो। दूर दूर के द्वीपों में भी इसका प्रचार करो। कहो कि जिसने इसराइलियों को तितर बितर किया था, वही उन्हें इकट्ठे भी करेगा और उनकी ऐसी रक्षा करेगा जैसी चरवाहा अपने झुंड की करता है। यहोवा ने याकूब छुड़ा तो लिया और उसके शत्रु के पंजे से जो उसके अधिक बलवंत थे छुड़ा लिया है। इसलिए वे सियोन की चोटी पर आकर जय जयकार करेंगे और अनाज, नया दाख मधु, टटका तेल और भेड़ बकरियों और गाय बैलों के बच्चे आदि उत्तम उत्तम दान यहोवा से पाने के लिए तांता बाँध कर चलेंगे और उनका प्राण सिंची हुई बारी के समान होगा और वे फिर कभी उदास न होंगे। उस समय उनकी कुंवारियाँ नाचती हुई आनंद करेगी और जवान और बूढ़े एक संग आनंद करेंगे, क्योंकि मैं उनके शोक को दूर करके उन्हें आनंदित करूँगा और शांति दूँगा और दुख के बदले आनंद दूँगा और मैं याजकों को चिकनी वस्तुओं से अति तृप्त करूँगा। वरन मेरी प्रजा मेरे उत्तम दानों से संतुष्ट होगी। यहोवा की यही वाणी है। यहोवा यह भी कहता है कि सुन, रामानगर में विलाप और बिलक बिलक कर रोने का शब्द सुनने में आता है। राहेल अपने लड़कों के लिए रो रही है और अपने लड़कों के कारण शांत नहीं होती, क्योंकि वे जाते रहे। सो यहोवा यो कहता है कि रोने, पीटने और आँसू बहाने से रुक जा, क्योंकि तेरे परिश्रम का फल मिलने वाला है और वे शत्रुओं के देश से लौट आएँगे। यहोवा की यह वाणी है कि अंत में तेरी आशा पूरी होंगी, तेरे वंश के लोग अपने देश में लौट आएँगे। निश्चय मैंने एप्रैम को ये बातें कहकर विलाप करते सुना है कि तूने मेरी ताड़ना की और मेरी ताड़ना ऐसे बछड़े की सी हुई जो निकाला न गया हो, परंतु अब तू मुझे फिर तब मैं फिरूँगा, क्योंकि तू मेरा परमेश्वर है। मैं फिर जाने के बाद पछताया और सिखाए जाने के बाद छाती पीटी।
पुराने पापों को स्मरण कर मैं लज्जित हुआ और मेरा मुँह काला हो गया। क्या एप्रैम मेरा प्रिय पुत्र नहीं है? क्या वह मेरा दुलारा लड़का नहीं है? जब जब मैं उसके विरुद्ध बातें करता हूँ, तब तब मुझे उसका स्मरण आता है। इसलिए मेरा मन उसके कारण भर जाता है और मैं निश्चय उस पर दया करूँगा। यहोवा की यह वाणी है। हे इस्राएली कुमारी, जिस राजमार्ग से तू गई थी, उसी में खंबे और डंडे खड़े कर और अपने इन नगरों में लौट आने पर मन लगा। हे भटकने वाली कन्या, तू कब तक इधर उधर फिरती रहेगी? यहोवा की तो एक नई सृष्टि पृथ्वी पर प्रकट होगी, अर्थात नारी पुरुष की सहायता करेगी। इसराइल का परमेश्वर सेनाओं का यहोवा यो कहता है कि जब मैं यहूदी बंधुओं को उनके देश के नगरों में लौटाऊँगा, तब उनमें यह आशीर्वाद फिर दिया जाएगा कि हे धर्म भरे वासस्थान, हे पवित्र पर्वत, यहोवा तुझे आशीष दे। और यहूदा और उसके सब नगरों के लोग और किसान और चरवाहे भी उसमें इकट्ठे बसेंगे। और मैंने थके हुए लोगों का प्राण तृप्त किया और उदास लोगों के प्राण को भर दिया है। इस पर मैं जाग उठा और देखा और मेरी नींद मुझे मीठी लगी। देख, यहोवा की यह वाणी है कि ऐसे दिन आने वाले हैं जिनमें मैं इसराइल और यहूदा के घरानों के लड़के बाले और पशु दोनों को बहुत बढ़ाऊँगा। और जिस प्रकार से मैं सोच सोच कर उनको गिराता और ढाता और नष्ट करता और काट डालता और सत्यानाशी करता था, उसी प्रकार से मैं अब सोच सोच कर उनको रोपूँगा और बढ़ाऊँगा। यहोवा की यही वाणी है। उन दिनों में वे फिर न कहेंगे कि जंगली दाख खाई तो पुरखा लोगों ने, परंतु दांत खट्टे तो हो गए उनके वंश के, क्योंकि जो कोई जंगली दाख खाए उसी के दांत खट्टे हो जाएँगे। हर एक मनुष्य अपने ही अपने अधर्म के कारण मारा जाएगा। फिर यहोवा की यह भी वाणी है कि सुन, ऐसे दिन आने वाले हैं कि मैं इसराइल और यहूदा के घरानों से नई वाचा बांधूँगा। यह उस वाचा के समान न होगी जो मैंने उनके पुरखाओं से उस समय बांधी थी, जब मैं उनका हाथ पकड़कर उन्हें मिस्र देश से निकाल लाया, क्योंकि यद्यपि मैं उनका पति हुआ तो भी उन्होंने मेरी वह वाचा तोड़ डाली। यहोवा की यह वाणी है कि जो वाचा मैं उन दिनों के बाद इसराइल के घराने से बांधूँगा, वह यह है कि मैं अपनी व्यवस्था उनके मन में समाऊँगा और उनके हृदय पर लिखूँगा और मैं उनका परमेश्वर ठहरूँगा और वे मेरी प्रजा ठहरेंगे और तब उन्हें फिर एक दूसरे से यह कहना न पड़ेगा कि यहोवा का ज्ञान सीखो, क्योंकि यहोवा की यह वाणी है कि छोटे से लेकर बड़े तक वे सब के सब मेरा ज्ञान रखेंगे, क्योंकि मैं उनका अधर्म क्षमा करूँगा और उनका पाप फिर स्मरण न करूँगा। जिसने दिन को प्रकाश देने के लिए सूर्य के और रात को प्रकाश देने के लिए चंद्रमा और तारांगन के नियम ठहराए हैं और समुद्र को उछालता और उसकी लहरों को गरजाता है और जिसका नाम सेनाओं का यहोवा है, वही यहोवा यो कहता है कि जब वे नियम मेरे सामने से टल जाएँगे, तब ही यह हो सकेगा कि इसराइल का वंश मेरी दृष्टि में एक जाति ठहरने से सदा के लिए छूट जाए। यहोवा यो भी कहता है कि जब ऊपर से आकाश मापा जाएगा और नीचे से पृथ्वी की नेव खोद खोद कर पता लगाया जाए, तभी मैं इसराइल के सारे वंश के सब पापों के कारण उनसे हाथ उठाऊँगा। देख, यहोवा की यह वाणी है कि ऐसे दिन आ रहे हैं कि जिनमें वह नगर हननेल के घुम्मट से लेकर कोने के फाटक तक यहोवा के लिए बनाया जाएगा और मापने की रस्सी फिर आगे बढ़कर सीधी गारे पहाड़ी तक और वहाँ से घूमकर गोवा को पहुंचेंगी और लोथो और राख की सब तराई और किद्रोन नाले तक जितने खेत हैं और घोड़ों के पूर्वी फाटक के कोने तक जितनी भूमि है, वह सब यहोवा के लिए पवित्र ठहरेगी। वह नगर सदा के लिए फिर कभी न तो गिराया जाएगा और न ढाया जाएगा। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक, अध्याय बत्तीस। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक, अध्याय बत्तीस। यहूदा के राजा सिदकिय्याह के राज्य के दसवें वर्ष में, जो नबूकदनेस्सर के राज्य का अठारहवां वर्ष था, यहोवा की ओर से यह वचन यिर्मयाह के पास पहुँचा। उस समय बाबुल के राजा की सेना ने यरूशलेम को घेर लिया था और यिर्मयाह भविष्यवक्ता यहूदा के राजा के पहरे के भवन के आँगन में कैदी था, क्योंकि यहूदा के राजा सिदकिय्याह ने यह कहकर उसे कैदी किया कि तू ऐसी भविष्यवाणी क्यों करता है कि यहोवा यो कहता है कि देखो, मैं यह नगर बाबुल के राजा के वश में कर दूँगा।
वह इसको ले लेगा और यहूदा का राजा सिदकिय्याह कसदियों के हाथ से न बचेगा। वह बाबुल के राजा के वश में अवश्य ही पड़ेगा और यह और बाबुल का राजा आपस में आमने सामने बातें करेंगे और उनकी चार आँखें होंगी और वह सिदकिय्याह को बाबुल में ले जाएगा। और यहोवा की यह वाणी है कि जब तक मैं उसकी सुधि न लूँ, तब तक वह वही रहेगा। सो तुम लोग कसदियों से लड़ो तो लड़ो, परंतु तुम्हारे लड़ने से कुछ न बन पड़ेगा। और यिर्मयाह ने यह कहा, यहोवा का वचन मेरे पास पहुँचा कि देख, शल्लम का पुत्र हनमेल जो तेरा चचेरा भाई है, सो तेरे पास यह कहने को आने पर है कि मेरा जो खेत अनातोत में है, उसे मोल ले, क्योंकि उसे मोल लेकर छुड़ाने का अधिकार तेरा ही है। सो यहोवा के वचन के अनुसार मेरा चचेरा भाई हनमेल पहरे के आँगन में मेरे पास आकर कहने लगा, मेरा जो खेत बिन्यामीन देश के अनातोत में है, उसे मोल ले, क्योंकि उसके स्वामी होने और उसके छुड़ा लेने का अधिकार तेरा ही है, इसलिए तू उसे मोल ले। तब मैंने जान लिया कि वह यहोवा का वचन था, इसलिए मैंने उस अनातोत के खेत को अपने चचेरे भाई हनमेल से मोल ले लिया और उसका दाम चांदी के सत्तर शेकेल तौल कर दे दिया। और मैंने दस्तावेज़ में दस्तखत और मुहर हो जाने पर गवाहों के सामने वह चांदी कांटे से तौलकर उसे दे दी। तब मोल लेने की दोनों दस्तावेज़ जिनमें सब शर्तें लिखी हुई थी और जिनमें से एक पर मुहर थी और दूसरी खुली थी, उन्हें लेकर मैंने अपने चचेरे भाई हनमेल के और उन गवाहों के सामने जिन्होंने दस्तावेज़ में दस्तखत किया था और उन सब यहूदियों के सामने भी जो पहरे के आँगन में बैठे हुए थे, नेरिय्याह के पुत्र बारूक को जो महसेयाह का पोता था सौंप दिया। तब मैंने उनके सामने बारूक को यह आज्ञा दी कि इस्राएल के परमेश्वर सेनाओं के यहोवा ने यो कहा कि जिस पर मुहर की हुई है और जो खुली हुई है, मोल लेने की दस्तावेजों को लेकर मिट्टी के बर्तन में रख, ताकि ये बहुत दिन तक रहे, क्योंकि इस्राएल का परमेश्वर सेनाओं का यहोवा यो कहता है कि इस देश में घर और खेत और दाख की बारियाँ फिर बेची और मोल ली जाएगी।
जब मैंने मोल लेने की वह दस्तावेज़ नेरिय्याह के पुत्र बारूक के हाथ में दी, तब मैंने यहोवा से यह प्रार्थना की कि हे प्रभु यहोवा, तूने तो बड़े सामर्थ्य और बढ़ाई हुई भुजा से आकाश और पृथ्वी को बनाया, और तेरे लिए कोई काम कठिन नहीं है। तू हज़ारों पर करुणा करता रहता, और पूर्वजों के अधर्म का बदला उनके बाद उनके वंश के लोगों को देता है। तू तो वह महान और पराक्रमी परमेश्वर है, जिसका नाम सेनाओं का यहोवा है। तू बड़ी युक्ति करने वाला और सामर्थ्य के काम करने वाला है। तेरी दृष्टि मनुष्यों के सारे चाल चलन पर लगी रहती है, और तू एक एक को उसके चाल चलन और कर्म का फल भुगताता है। तूने मिस्र देश में चिन्ह और चमत्कार किए, और आज तक इसराइलियों वरन सब मनुष्यों के बीच करता आया है। और इस प्रकार तूने अपना ऐसा नाम किया है जो आज के दिन तक बना है, और तू अपनी प्रजा इसराइल को मिस्र देश में से चिन्हों और चमत्कारों और बली हाथ और बढ़ाई हुई भुजा के द्वारा बड़े भयानक कामों के साथ निकाल लाया। फिर तूने यह देश जिसके देने की तूने उनके पूर्वजों से शपथ खाई थी और जिसमें दूध और मधु की धाराएँ बहती है, उन्हें दिया और वे आकर इसके अधिकारी हुए। तो भी तेरी नहीं मानी और न तेरी व्यवस्था पर चले, वरन जो कुछ तूने उनको करने की आज्ञा दी थी, उसमें से उन्होंने कुछ भी नहीं किया। इस कारण तूने उन पर यह सब विपत्ति डाली है। अब इन दमदमों को देख, वे लोग इस नगर के लिए ले लेने के लिए आ गए हैं, और यह नगर तलवार, महँगी और मरी के कारण इन चढ़े हुए कसदियों के वश में किया गया है, और जो तूने कहा था वह अब पूरा हुआ, और तू इसे देखता भी है। तो भी हे यहोवा प्रभु, तूने मुझसे कहा है कि गवाह बुलाकर उस खेत को मोल ले, परंतु यह नगर कसदियों के वश में कर दिया गया है। तब यहोवा का यह वचन यिर्मयाह के पास पहुँचा कि मैं तो सब प्राणियों का परमेश्वर यहोवा हूँ। क्या कोई काम मेरे लिए कठिन है? सो यहोवा यो कहता है कि देख, मैं यह नगर कसदियों और बाबुल के राजा नबूकदनेस्सर के वश में कर देने पर हूँ। सो वह इसको ले लेगा, और जो कसदी इस नगर से युद्ध कर रहे हैं, वे आकर इसमें आग लगाकर इसे फूंक देंगे, और जिन घरों की छतों पर उन्होंने बाल के लिए धूप जलाकर और दूसरे देवताओं को तपावन देकर मुझे रिस दिलाई है, वे घर जला दिए जाएँगे, क्योंकि इसराइल और यहूदा वह काम जो मुझे बुरा लगता है, वही लड़कपन से करते आए हैं। और इसराइल अपनी बनाई हुई वस्तुओं से मुझको रीस ही रीस दिलाते आए हैं। यहोवा की यह वाणी है कि यह नगर जब से बसा है, तब से आज के दिन तक मेरे क्रोध और जलजलाहट के भड़कने का कारण हुआ है। अब मैं इसको अपने सामने से इस कारण दूर करूँगा कि इसराइल और यहूदा अपने राजाओं, हाकिमों, याजकों और भविष्यवक्ताओं समेत क्या यहूदा देश के, क्या यरूशलेम के निवासी, सब के सब बुराई पर बुराई करके मुझको रीस दिलाते आए हैं। उन्होंने तो मेरी ओर मुँह नहीं, बरन पीठ ही फेर दी है। वे मैं उन्हें बड़े यत्न से सिखाता आया हूँ, परंतु उन्होंने मेरी शिक्षा को नहीं माना। वरन जो भवन मेरा कहलाता है, उसमें भी उन्होंने अपनी घृणित वस्तुएँ स्थापन करके उसे अशुद्ध किया है, और उन्होंने हिन्नोमियों की तराई में बाल के ऊँचे ऊँचे स्थान बनाकर अपने बेटे बेटियों को मोलक देवता के लिए होम किए, जिसकी आज्ञा मैंने कभी नहीं दी, और न यह बात कभी मेरे मन में आई कि ऐसा घृणित काम किया जाए, जिससे यहूदी लोग पाप में फंसे। परंतु अब इसराइल का परमेश्वर यहोवा इस नगर के विषय में जिससे तुम लोग तलवार, महँगी और मरी के द्वारा बाबुल के राजा के वश में पड़ा हुआ कहते हो, यो कहता है कि देखो, मैं उनको उन सब देशों से जिनमें क्रोध और जलजलाहट और प्रकोप में आकर उन्हें बरबस कर दूँगा, लौटा ले आकर इसी नगर में इकट्ठे करूँगा और निडर करके बसा दूँगा, और वे मेरी प्रजा ठहरेंगे और मैं उनका परमेश्वर ठहरूँगा, और मैं उनका एक ही मन और एक ही चाल कर दूँगा कि वे सदा मेरा भय मानते रहे, जिससे उनका और उनके बाद उनके वंश का भी भला हो। और मैं उनसे यह वाचा बांधूँगा कि मैं कभी तुम्हारा संग छोड़कर तुम्हारा भला करना न छोड़ूँगा, और मैं अपना भय उनके मन से ऐसा उपजाऊँगा कि वे कभी मुझसे अलग होना न चाहेंगे, और मैं बड़ी प्रसन्नता के साथ उनका भला करता रहूँगा, और सचमुच उन्हें इस देश में अपने सारे मन और प्राण से बसा दूँगा। देख, यहोवा यो कहता है कि जैसे मैंने अपनी इस प्रजा पर यह सब बड़ी विपत्ति डाल दी, वैसे ही निश्चय इनसे वह सब भलाई भी करूँगा, जिसके करने का वचन मैंने दिया है। सो यह देश जिसके विषय तुम लोग कहते हो कि यह तो उजाड़ हो गया है, इसमें न तो मनुष्य रह गए और न पशु, यह तो कसदियों के वश में पड़ चुका है। इसी में खेत फिर से मोल लिए जाएँगे, बिन्यामीन के देश में और यरूशलेम के आसपास और यहूदा देश के अर्थात पहाड़ी देश, नीचे के देश और दक्षिण के देश के नगरों में लोग गवाह बुलाकर खेत मोल लेंगे और दस्तावेज़ में दस्तखत और मुहर करेंगे, क्योंकि मैं उनके कैदियों को लौटा ले आऊँगा। यहोवा की यही वाणी है। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय तैतीस। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय तैतीस। जिस समय यिर्मयाह पहरे के आँगन में बंद था, उस समय यहोवा का वचन दूसरी बार उसके पास पहुँचा कि यहोवा जो पूरी करने वाला है, यहोवा जो उसके स्थिर होने की तैयारी करता है, उसका नाम यहोवा है। वह यह कहता है कि मुझसे प्रार्थना कर और मैं तेरी सुनकर तुझे बड़ी बड़ी और कठिन बातें बताऊँगा, जिन्हें तू अभी नहीं समझता। क्योंकि इसराइल का परमेश्वर यहोवा इस नगर के घरों और यहूदा के राजाओं के भवनों के विषय जो इसलिए गिराए जाते हैं कि दमदमों और तलवार के साथ सुविधा से लड़ सके, यो कहता है। कसदियों से युद्ध करने को वे लोग आते तो है, परंतु मैं क्रोध और जलजलाहट में आकर उनको मरवाऊँगा और उनकी लोथे उसी स्थान में भर दूँगा, क्योंकि उनकी दुष्टता के कारण मैंने इस नगर से मुँह फेर लिया है। देख, मैं इस नगर का इलाज करके इसके वासियों को चंगा करूँगा और उन पर पूरी शांति और सच्चाई प्रकट करूँगा और मैं यहूदा और इसराइल के बंधुओं को लौटा ले आऊँगा और उन्हें पहले की नाई बनाऊँगा और मैं उनको उनके सारे अधर्म और पाप के काम से जो उन्होंने मेरे विरुद्ध किए हैं शुद्ध करूँगा और उन्होंने जितने अधर्म और पाप और अपराध के काम मेरे विरुद्ध किए हैं उन सबको मैं क्षमा करूँगा, क्योंकि वे वह सब भलाई के काम सुनेंगे जो मैं उनके लिए करूँगा, और वे सब कल्याण और शांति की चर्चा सुनकर जो मैं उनसे करूँगा डरेंगे और थरथराएँगे। वे पृथ्वी की उन जातियों की दृष्टि में मेरे लिए हर्षाने वाले और स्तुति और शोभा का कारण हो जाएँगे। यहोवा यो कहता है, यह स्थान जिसके विषय तुम लोग कहते हो कि यह तो उजाड़ हो गया है, इसमें न तो मनुष्य रह गया है और न पशु, अर्थात यहूदा देश के नगर और यरूशलेम की सड़कें जो ऐसी सुनसान पड़ी है कि उनमें न तो कोई मनुष्य रहता है और न कोई पशु। इन्हीं में हर्ष और आनंद का शब्द, दुल्हे दुल्हन का शब्द और इस बात के कहने वालों का शब्द फिर सुनाई पड़ेगा कि सेनाओं के यहोवा का धन्यवाद करो, क्योंकि यहोवा भला है और उसकी करुणा सदा की है, और यहोवा के भवन में धन्यवाद बलि करने वालों का भी शब्द सुनाई देगा, क्योंकि मैं इस देश की दशा पहले की नाई जो की तो कर दूँगा। यहोवा का यही वचन है। सेनाओं का यहोवा कहता है, सब गाँव समेत यह स्थान जो ऐसा उजाड़ है कि इसमें न तो मनुष्य रह गया है और न पशु। इन्हीं में भेड़ बकरियाँ बैठाने वाले चरवाहे फिर बसेंगे। पहाड़ी देश में और नीचे के देश में, दक्षिण देश के नगरों में, बिन्यामीन देश में और यरूशलेम के आसपास निदान यहूदा के सब नगरों में भेड़ बकरियाँ फिर गिन गिन कर चराई जाएगी। यहोवा का यही वचन है। यहोवा की यह भी वाणी है कि देख, ऐसे दिन आने वाले हैं कि कल्याण का जो वचन मैंने इस्राएल और यहूदा के घरानों के विषय में कहा है, उसे पूरा करूँगा। उस दिनों में और उन समयों में मैं दाऊद के वंश में धर्म की एक डाल लगाऊँगा और वह इस देश में न्याय और धर्म के काम करेगा। उन दिनों में यहूदा बचा रहेगा और यरूशलेम निडर बसा रहेगा और उसका नाम यह रखा जाएगा, अर्थात यहोवा हमारी धार्मिकता। यहोवा यो कहता है, दाऊद के कुल में इसराइल के घराने की गद्दी पर विराजने वाले सदैव बने रहेंगे और लेवीय याजकों के कुलों में प्रतिदिन मेरे लिए होम बलि चढ़ाने वाले, अन्न बलि जलाने वाले और मेल बलि चढ़ाने वाले सदैव बने रहेंगे। फिर यहोवा का यह वचन यिर्मयाह के पास पहुँचा। यहोवा यो कहता है, मैंने दिन और रात के विषय में जो वाचा बांधी है, जब तुम उसको ऐसा तोड़ सको कि दिन और रात अपने अपने समय में न हो, तब ही जो वाचा मैंने अपने दास दाऊद के संग बांधी है टूट सकेगी, कि तेरे वंश की गद्दी पर विराजने वाले सदैव बने रहेंगे और मेरी वाचा मेरी सेवा टहल करने वाले लेवीय याजकों के संग बंधी रहेंगी। जैसा आकाश की सेना की गिनती और समुद्र के बालू के किनकों का परिणाम नहीं हो सकता है, उसी प्रकार मैं अपने दास दाऊद के वंश और उसके सेवक लेवियों को बढ़ाकर अनगिनत कर दूँगा। यहोवा का यह वचन यिर्मयाह के पास पहुँचा। क्या तूने नहीं देखा कि ये लोग क्या कहते हैं कि जो दो कुल यहोवा ने चुन लिए थे, उन दोनों से उसने अब हाथ उठाया है। यह कहकर कि ये मेरी प्रजा को तुच्छ जानते हैं और कि यह जाति उनकी दृष्टि में गिर गई है। यहोवा यो कहता है कि यदि दिन और रात के विषय मेरी वाचा अटल न रहे और यदि आकाश और पृथ्वी के नियम मेरे ठहराए हुए न रह गए, तब ही मैं याकूब के वंश से हाथ उठाऊँगा और इब्राहिम, इसहाक और याकूब के वंश पर प्रभुता करने के लिए अपने दास दाऊद के वंश में से किसी को फिर न ठहराऊँगा। परंतु इसके विपरीत मैं उन पर दया करके उनको बंधुआई से लौटा लाऊँगा। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय चौतीस। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय चौतीस। जब बाबुल का राजा नबूकदनेस्सर अपनी सारी सेना समेत और पृथ्वी के जितने राज्य उसके वश में थे, उन सबों के लोगों समेत भी यरूशलेम और उसके सब गाँवों से लड़ रहा था। तब यहोवा का यह वचन यिर्मयाह के पास पहुँचा कि इसराइल का परमेश्वर यहोवा यो कहता है कि जाकर यहूदा के राजा सिदकिय्याह से कह कि यहोवा यो कहता है कि देख, मैं इस नगर को बाबुल के राजा के वश में कर देने पर हूँ और वह इसे फूंकवा देगा और तू उसके हाथ से न बच निकलेगा। निश्चय पकड़ा जाएगा और उसके वश में कर दिया जाएगा और तेरी और बाबुल के राजा की चार आँखें होंगी और तुम आमने सामने बातें करोगे और तू बाबुल को जाएगा। तो भी हे यहूदा के राजा सिदकिय्याह, यहोवा का यह भी वचन सुन, जिसे यहोवा तेरे विषय में कहता है कि तू तलवार से मारा न जाएगा, तू शांति के साथ मरेगा, और जैसा तेरे पितरों के लिए अर्थात जो तुझसे पहले राजा थे, उनके लिए सुगंध द्रव्य जलाया गया, वैसा ही तेरे लिए भी जलाया जाएगा। और लोग यह कहकर कि हाय मेरे प्रभु, तेरे लिए छाती पीटेंगे। यहोवा की यही वाणी है। ये सब वचन यिर्मयाह भविष्यवक्ता ने यहूदा के राजा सिदकिय्याह से यरूशलेम में उस समय कहे, जब बाबुल के राजा की सेना यरूशलेम से और यहूदा के जितने नगर बच गए थे, उनसे अर्थात लाकीश और अजेका से लड़ रहे थी, क्योंकि यहूदा के जो गढ़वाले नगर थे, उनमें से केवल वे ही रह गए थे। यहोवा का वह वचन यिर्मयाह के पास उस समय आया जब सिदकिय्याह राजा ने सारी प्रजा से जो यरूशलेम में थी यह वाचा बांधी थी कि दासों के स्वाधीन होने का प्रचार किया जाए, कि सब लोग अपने अपने दास दासी को जो इब्री व इब्रानी हो स्वाधीन करके जाने दे, और कोई अपने यहूदी भाई से फिर अपनी सेवा न कराए। तब तो सब हाकिमों और सारी प्रजा ने यह प्रण किया कि हम अपने अपने दास दासियों को स्वतंत्र कर देंगे और फिर उनसे अपनी सेवा न कराएँगे। सो उस प्रण के अनुसार उनको स्वतंत्र कर दिया गया। परंतु इसके बाद वे फिर गए और जिन दास दासियों को उन्होंने स्वतंत्र करके जाने दिया था, उनको फिर अपने वश में लाकर दास और दासी बना लिया। तब यहोवा की ओर से यह वचन यिर्मयाह के पास पहुँचा कि इसराइल का परमेश्वर यहोवा तुमसे यो कहता है कि जिस समय मैं तुम्हारे पितरों को दासत्व के घर अर्थात मिस्र देश से निकाल ले आया, उस समय मैंने तो आप उनसे यह कहकर वाचा बांधी कि तुम्हारा जो इब्री भाई तुम्हारे हाथ से बेचा जाए, उसको तुम सातवें बरस में छोड़ देना। छह बरस तो वह तुम्हारी सेवा करे, परंतु इसके बाद तुम उसको स्वतंत्र करके अपने पास से जाने देना। परंतु तुम्हारे पितरों ने मेरी न सुनी, न मेरी ओर कान लगाया। तुम अभी फिरे तो थे और अपने अपने भाई को स्वतंत्र कर देने का प्रचार करा के जो काम मेरी दृष्टि में भला है, उसे तुमने किया भी था। और जो भवन मेरा कहलाता है, उसमें मेरे सामने वाचा भी बांधी थी। पर अब तुम भटक गए और मेरा नाम इस रीति से अशुद्ध किया कि जिन दास दासियों को तुम स्वतंत्र करके उनकी इच्छा पर छोड़ चुके थे, उन्हें तुमने फिर अपने वश में कर लिया है और वे तुम्हारे दास दासियाँ फिर बन गए हैं। इस कारण यहोवा यो कहता है कि तुमने जो मेरी आज्ञा के अनुसार अपने अपने भाई के स्वतंत्र होने का प्रचार नहीं किया, सो यहोवा का यह वचन है कि सुनो, मैं तुम्हारे इस प्रकार से स्वतंत्र होने का प्रचार करता तो हूँ कि तुम तलवार, मरी और महँगी में पड़ोगे, और मैं ऐसा करूँगा कि तुम पृथ्वी के राज्य राज्य में मारे मारे फिरोगे, और जो लोग मेरी वाचा का उल्लंघन करते हैं और जो प्रण उन्होंने मेरे सामने और बछड़े को दो भाग करके उसके भागों के बीच होकर किया, परंतु उसे पूरा न किया। अर्थात यहूदा देश और यरूशलेम नगर के हाकिम, खोजे, याजक और साधारण लोग जो बछड़े के भागों के बीच होकर गए थे, उनको मैं उनके शत्रुओं अर्थात उनके प्राण के खोजियों के वश में कर दूँगा और उनकी लोथ आकाश के पक्षियों और मैदान के पशुओं का आहार हो जाएगी। और मैं यहूदा के राजा सिदकिय्याह और उसके हाकिमों को उनके शत्रुओं और उनके प्राण के खोजियों अर्थात बाबुल के राजा की सेना के वश में जो तुम्हारे सामने से चली गई है कर दूँगा। यहोवा का यह वचन है कि देखो, मैं उनको आज्ञा देकर इस नगर के पास लौटा ले आऊँगा और वे इस, इसे लड़कर ले लेंगे और फूंक देंगे और यहूदा के नगरों को मैं ऐसा उजाड़ दूँगा कि कोई उनमें न रहेगा। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय पैंतीस। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय पैंतीस। योशिय्याह के पुत्र यहूदा के राजा यहोयाकीम के राज्य में यहोवा की ओर से यह वचन यिर्मयाह के पास पहुँचा। रेकाबियों के घराने के पास जाकर उनसे बातें कर और उन्हें यहोवा के भवन की एक कोठरी में ले जाकर दाखमधु पिला। तब मैंने याजन्याह जो हबस्सिन्याह का पोता और यिर्मयाह का पुत्र था और उसके भाइयों और सब पुत्रों को निदान रेकाबियों के सारे घराने को साथ लिया और मैं उनको परमेश्वर के भवन में इगदल्याह के पुत्र हानान जो परमेश्वर का एक जन था, उसकी कोठरी में ले आया, जो हाकिमों की उस कोठरी के पास थी और शल्लूम के पुत्र डेवड़ी के रखवाले मासेयाह की कोठरी के ऊपर थी। तब मैंने रेकाबियों के घराने को दाखमधु से भरे हुए हंडे और कटोरे देकर कहा, दाखमधु पियो। उन्होंने कहा, हम दाखमधु न पिएँगे, क्योंकि रेकाब के पुत्र योनादाब ने जो हमारा पुरखा था, हमको यह आज्ञा दी थी कि तुम कभी दाखमधु न पीना, न तुम, न तुम्हारे पुत्र, न घर बनाना, न बीज बोना, न दाख की बारी लगाना, और न उनके अधिकारी होना, परंतु जीवन भर तंबू ही में रहना, जिससे जिस देश में तुम परदेशी हो, उसमें बहुत दिन तक जीते रहो। इसलिए हम रेकाब के पुत्र अपने पुरखा योनादाब की बात मानकर उसकी सारी आज्ञाओं के अनुसार चलते हैं। न हम और न हमारी स्त्रियाँ व पुत्र पुत्रियाँ कभी दाख मधु पीते हैं और न हम घर बनाकर उनमें रहते हैं। हम न दाख की बारी, न खेत और न बीज रखते हैं। हम तंबुओं में ही रह करते हैं और अपने पुरखा योनादाब की बात मानकर उसकी सारी आज्ञाओं के अनुसार काम करते हैं। परंतु जब बाबुल के राजा नबूकदनेस्सर ने इस देश पर चढ़ाई की, तब हमने कहा, चलो कसदियों और अरामियों के दलों के डर के मारे यरूशलेम में जाए। इस कारण हम अब यरूशलेम में रहते हैं। तब यहोवा का यह वचन यिर्मयाह के पास पहुँचा।
इसराइल का परमेश्वर सेनाओं का यहोवा यो कहता है कि जाकर यहूदा देश के लोगों और यरूशलेम नगर के निवासियों से यह कह, यहोवा की यह वाणी है, क्या तुम शिक्षा मानकर मेरी न सुनोगे? देखो, रेकाब के पुत्र योनादाब ने जो आज्ञा अपने वंश को दी थी, तुम दाखमधु न पीना, सो तो मानी गई है। यहाँ तक कि आज के दिन भी वे लोग कुछ नहीं पीते, वे अपने पुरखा की आज्ञा मानते हैं। पर यद्यपि मैं तुमसे बड़े यत्न से कहता आया हूँ तो भी तुमने मेरी नहीं सुनी। मैं तुम्हारे पास अपने सारे दास नबियों को बड़ा यत्न करके यह कहने को भेजा आया हूँ कि अपनी बुरी चाल चलन से फिरो और अपने काम सुधारो और दूसरे देवताओं के पीछे जाकर उनकी उपासना मत करो। तब तुम इस देश में जो मैंने तुम्हारे पितरों को दिया था और तुमको भी दिया है, बसने पाओगे। पर तुमने मेरी ओर कान नहीं लगाया, न मेरी सुनी। देखो, रेकाब के पुत्र योनादाब के वंश ने तो अपने पुरखा की आज्ञा को मान लिया, पर तुमने मेरी नहीं सुनी। इसलिए सेनाओं का परमेश्वर यहोवा, जो इसराइल का परमेश्वर है, यो कहता है कि देखो, यहूदा देश और यरूशलेम नगर के सारे निवासियों पर जितनी विपत्ति डालने की मैंने चर्चा की है, वह उन पर अब डालूँगा, क्योंकि मैंने उनको सुनाया पर उन्होंने नहीं सुना। मैंने उनको बुलाया पर उन्होंने उत्तर न दिया। और रेकाबियों के घराने से यिर्मयाह ने ये कहा, इसराइल का परमेश्वर सेनाओं का यहोवा तुमसे यो कहता है, इसलिए कि तुमने जो अपने पुरखा योनादाब की आज्ञा मानी, वरन उसकी सब आज्ञाओं को मान लिया और जो कुछ उसने कहा उसके अनुसार काम किया है, इसलिए इसराइल का परमेश्वर सेनाओं का यहोवा यो कहता है, रेकाब के पुत्र योनादाब के वंश में सदा ऐसा जन पाया जाएगा जो मेरे सन्मुख खड़ा रहे। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय छत्तीस। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय छत्तीस। फिर योशिय्याह के पुत्र यहूदा के राजा यहोयाकीम के राज्य के चौथे बरस में यहोवा की ओर से यह वचन यिर्मयाह के पास पहुँचा। एक पुस्तक लेकर जितने वचन मैंने तुझसे योशिय्याह के दिनों से लेकर, अर्थात जब मैं तुझसे बातें करने लगा उस समय से आज के दिन तक इसराइल और यहूदा और सब जातियों के विषय में कहे हैं, सबको उसमें लिख। क्या जाने यहूदा का घराना उस सारी विपत्ति का समाचार सुनकर जो मैंने उन पर डालने की कल्पना की है, अपनी बुरी चाल से फिरे और मैं उनके अधर्म और पाप को क्षमा करूँ। सो यिर्मयाह ने नेरिय्याह के पुत्र बारूक को बुलाया और बारूक ने यहोवा के सब वचन जो उसने यिर्मयाह से कहे थे, उसके मुख से सुनकर पुस्तक में लिख दिए। फिर यिर्मयाह ने बारूक को आज्ञा दी और कहा, मैं तो बंधा हुआ हूँ, मैं यहोवा के भवन में नहीं जा सकता। सो तू उपवास के दिन यहोवा के भवन में जाकर उसके जो वचन तूने मुझसे सुनकर लिखे हैं, पुस्तक में से लोगों को पढ़कर सुनाना, और जितने यहूदी लोग अपने अपने नगरों से आएँगे, उनको भी पढ़कर सुनाना। क्या जाने वे यहोवा से गिड़गिड़ाकर प्रार्थना करें और अपनी अपनी बुरी चाल से फिरे, क्योंकि जो क्रोध और जलजलाहट यहोवा ने अपनी इस प्रजा पर भड़काने को कहा है, वह बड़ी है। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की इस आज्ञा के अनुसार नेरिय्याह के पुत्र बारूक ने यहोवा के भवन में उस पुस्तक में से उसके वचन पढ़कर सुनाए और योशिय्याह के पुत्र यहूदा के राजा यहोयाकीम के राज्य के पाँचवें बरस के नौवें महीने में यरूशलेम में जितने लोग थे और यहूदा के नगरों से जितने लोग यरूशलेम में आए थे, उन्होंने यहोवा के सामने उपवास करने का प्रचार किया। तब बारूक ने यहोवा के भवन में सब लोगों को शापान के पुत्र गमर्याह जो प्रधान था, उसकी कोठरी में जो ऊपर के आँगन में यहोवा के भवन के नए फाटक के पास थी, यिर्मयाह के सब वचन पुस्तक में से पढ़ सुनाए। तब शापान के पुत्र गमर्याह के बेटे मीकायाह ने यहोवा के सारे वचन पुस्तक में से सुने और वह राजभवन के प्रधान की कोठरी में उतर गया और क्या देखा कि वहाँ एलीशामा प्रधान और शमायाह का पुत्र दलायाह और अकबोर का पुत्र एलनातान और शापान का पुत्र गमर्याह और हनन्याह का पुत्र सिदकिय्याह और सब हाकिम बैठे हुए हैं। और मीकायाह ने जितने वचन उस समय सुने, जब बारूक ने पुस्तक में से लोगों को पढ़ सुनाए थे, वे सब वर्णन किए। उन्हें सुनकर सब हाकिमों ने यहूदी को जो नतन्याह का पुत्र और शेलेम्याह का पोता और कुशी का परपोता था, बारूक के पास भेजा।
और कहा कि जिस पुस्तक में से तूने सब लोगों को पढ़ सुनाया है, उसे अपने हाथ में लेता आ। सो नेरिय्याह का पुत्र बारूक वह पुस्तक हाथ में लिए उनके पास आया। तब उन्होंने उससे कहा, अब बैठ जा और हमें यह पढ़कर सुना। तब बारूक ने उनको पढ़कर सुना दिया। जब वे उन सब वचनों को सुन चुके, तब थरथराते हुए एक दूसरे को देखने लगे और उन्होंने बारूक से कहा, हम निश्चय राजा से इन सब वचनों का वर्णन करेंगे। फिर उन्होंने बारूक से कहा, हमसे कह, क्या तूने ये सब वचन उसके मुख से सुनकर लिखे? बारूक ने उनसे कहा, वह ये सब वचन अपने मुख से मुझे सुनाता गया और मैं इन्हें पुस्तक में स्याही से लिखता गया। तब हाकिमों ने बारूक से कहा, जा, तू अपने आप को और यिर्मयाह को छिपा और कोई न जानने पाए कि तुम कहाँ हो। तब वे पुस्तक को एलीशामा प्रधान की कोठरी में रखकर राजा के पास आँगन में आए और राजा को वे सब वचन कह सुनाए। तब राजा ने यहूदी को पुस्तक ले आने के लिए भेजा। उसने उसे एलीशामा प्रधान की कोठरी में से लेकर राजा और जो हकीम राजा के पास खड़े थे उन, उनको भी पढ़ सुनाया। राजा शीतकाल के भवन में बैठा हुआ था, क्योंकि नौवां महीना था और उसके सामने अंगीठी जल रही थी। जब यहूदी तीन चार पृष्ठ पढ़ चुका, तब उसने उसे चाकू से काटा और जो आग अंगीठी में थी उसमें फेंक दिया। सो अंगीठी की आग में पूरी पुस्तक जलकर भस्म हो गई। परंतु न कोई डरा और न किसी ने अपने कपड़े फाड़े, अर्थात न तो राजा ने और न उसके कर्मचारियों में से किसी ने ऐसा किया, जिन्होंने वे सब वचन सुने थे। एलनातान और दलायाह और गमर्याह ने तो राजा से विनती की थी कि पुस्तक को न जलाए, परंतु उसने उनकी एक न सुनी। और राजा ने राजपुत्र यरहमेल को और अज्रीएल के पुत्र सरायाह को और अब्देल के पुत्र शेलेम्याह को आज्ञा दी कि बारूक लेखक और यिर्मयाह भविष्यवक्ता को पकड़ ले, परंतु यहोवा ने उनको छिपा रखा। जब राजा ने उन वचनों की पुस्तक को जो बारूक ने यिर्मयाह के मुख से सुन सुनकर लिखी थी जला दिया, तब यहोवा का यह वचन यिर्मयाह के पास पहुँचा कि फिर एक और पुस्तक लेकर उसमें यहूदा के राजा यहोयाकीम की जलाई हुई पहली पुस्तक के सब वचन लिख ले।
और यहूदा के राजा यहोयाकीम के विषय में कहा कि यहोवा यो कहता है, तूने उस पुस्तक को यह कहकर जला दिया है कि तूने उसमें यह क्यों लिखा है कि बाबुल का राजा निश्चय आकर इस देश को नाश करेगा और उसमें न तो मनुष्य को छोड़ेगा और न पशु को। इसलिए यहोवा यहूदा के राजा यहोयाकीम के विषय में यो कहता है कि उसका कोई दाऊद की गद्दी पर विराजमान न रहेगा और उसकी लोथ ऐसी फेंक दी जाएगी कि दिन को घाम में और रात को पाले में पड़ी रहेगी और मैं उसको और उसके वंश और कर्मचारियों को उसके और उनके अधर्म का दंड दूँगा और जितनी विपत्ति मैंने उन पर और यरूशलेम के निवासियों और यहूदा के सब लोगों पर डालने को कहा है और जिनको उन्होंने सच नहीं माना, उन सबको मैं उन पर डालूँगा। तब यिर्मयाह ने दूसरी पुस्तक लेकर नेरिय्याह के पुत्र बारूक लेखक को दी और जो पुस्तक यहूदा के राजा यहोयाकीम ने आग में जला दी थी, उसमें के सब वचनों को बारूक ने यिर्मयाह के मुख से सुन सुनकर उसमें लिख दिया और उन वचनों में उनके समान और भी बहुत सी बातें बढ़ा दी गई। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय सैतीस। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय सैतीस। और यहोयाकीम के पुत्र कोन्याह के स्थान पर योशिय्याह का पुत्र सिदकिय्याह राज्य करने लगा, क्योंकि बाबुल के राजा नबूकदनेस्सर ने उसी को यहूदा देश में राजा ठहराया था। परंतु न तो उसने, न उसके कर्मचारियों ने और न साधारण लोगों ने यहोवा के वचनों को माना, जो उसने यिर्मयाह भविष्यवक्ता के द्वारा कहा था। सिदकिय्याह राजा ने शेलेम्याह के पुत्र यहूकल और मासेयाह के पुत्र सपन्याह याजक को यिर्मयाह भविष्यवक्ता के पास यह कहला भेजा कि हमारे निमित्त हमारे परमेश्वर यहोवा से प्रार्थना कर। उस समय यिर्मयाह बंदीगृह में न डाला गया था और लोगों के बीच आया जाया करता था। उस समय फिरौन की सेना चढ़ाई के लिए मिस्र से निकली। तब कसदी जो यरूशलेम को घेरे हुए थे, उसका समाचार सुनकर यरूशलेम के पास से चले गए। तब यहोवा का यह वचन यिर्मयाह भविष्यवक्ता के पास आ पहुँचा। इसराइल का परमेश्वर यहोवा यो कहता है, यहूदा के जिस राजा ने तुमको प्रार्थना करने के लिए मेरे पास भेजा है, उससे यो कहो कि देख, फिरौन की जो सेना तुम्हारी सहायता के लिए निकली है, वह अपने देश मिस्र में लौट जाएगी और कसदी फिर वापिस आकर इस नगर से लड़ेंगे। वे इसको ले लेकर फूंक देंगे यहोवा यो कहता है, यह कहकर तुम अपने अपने मन में धोखा न खाओ कि कसदी हमारे पास से निश्चय चले गए हैं, क्योंकि वे नहीं चले गए। क्योंकि यदि तुमने कसदियों की सारी सेना को जो तुमसे लड़ती है ऐसा मार भी दिया होता कि उनमें से केवल घायल लोग रह जाते तो भी वे अपने अपने तंबू में से उठकर इस नगर को फूंक दे दिए। जब कसदियों की सेना फिरौन की सेना के डर के मारे यरूशलेम के पास से कुछ कर गई, तब यिर्मयाह यरूशलेम से निकलकर बिन्यामीन के देश की ओर इसलिए जा निकला कि वहाँ से और लोगों के संग अपना अंश ले। जब वह बिन्यामीन के फाटक में पहुँचा, तब इरियाह नामक पहरुओं का एक सरदार वहाँ था, जो शेलेम्याह का एबेदमेलेक कुशी को यह आज्ञा दी कि यहाँ से तीस पुरुष लेकर यिर्मयाह भविष्यवक्ता को मरने से पहले गड्ढे में से निकाल। सो एबेदमेलेक उतने पुरुषों को साथ लेकर राजभवन के भंडार के तलघर में गया और वहाँ से फटे पुराने कपड़े और चिथड़े लेकर यिर्मयाह के पास उस गड्ढे में रस्सियों से उतार दिए। और एबेदमेलेक कुशी ने यिर्मयाह से कहा, ये पुराने कपड़े और चिथड़े चिथड़े कपड़े अपनी काखों में रस्सियों के नीचे रख ले। सो यिर्मयाह ने वैसा ही किया। तब उन्होंने यिर्मयाह को रस्सियों से खींचकर गड्ढे में से निकाला और यिर्मयाह पहरे के आँगन में रहने लगा। सिदकिय्याह राजा ने यिर्मयाह भविष्यवक्ता को यहोवा के भवन के तीसरे द्वार में अपने पास बुलवा भेजा और राजा ने यिर्मयाह से कहा, मैं तुझसे एक बात पूछता हूँ, तुझसे कुछ न छिपा। यिर्मयाह ने सिदकिय्याह से कहा, यदि मैं तुझे बताऊँ तो क्या तू मुझे मरवा न डालेगा? और चाहे मैं तुझे सम्मति भी दूँ तो भी तू मेरी न मानेगा? तब सिदकिय्याह राजा ने अकेले में यिर्मयाह से शपथ खाई, यहोवा जिसने हमारा यह जीव रचा है, उसके जीवन की सौगंध न मैं तो तुझे मरवा डालूँगा और न उन मनुष्यों के वश में कर दूँगा जो तेरे प्राण के खोजी है। यिर्मयाह ने सिदकिय्याह से कहा, सेनाओं का परमेश्वर यहोवा जो इसराइल का परमेश्वर है, वह यो कहता है, यदि तू बाबुल के राजा के हाकिमों के पास सचमुच निकल जाए, तब तो तेरा प्राण बचेगा और यह नगर फूंका न जाएगा और तू अपने घराने समेत जीवित रहेगा। परंतु यदि तू बाबुल के राजा के हाकिमों के पास न निकल जाए तो यह नगर कसदियों के वश में कर दिया जाएगा और वे इसे फूंक देंगे और तू उनके हाथ से न बच सकेगा।
सिदकिय्याह ने यिर्मयाह से कहा, जो यहूदी लोग कसदियों के पास भाग गए हैं, मैं उनसे डरता हूँ। ऐसा न हो कि मैं उनके वश में कर दिया जाऊँ और वे तुझसे ठट्टा करें। यिर्मयाह ने कहा, तू उनके वश में न कर दिया जाएगा। जो कुछ मैं तुझसे कहता हूँ, उसे यहोवा की बात समझकर मान ले, तब तेरा भला होगा और तेरा प्राण बचेगा। और यदि तू निकल जाना स्वीकार न करे तो जो बात यहोवा ने मुझे दर्शन के द्वारा बताई है, वह यह है। देख, यहूदा के राजा के रनवास में जितनी स्त्रियाँ रह गई है, वे बाबुल के राजा के हाकिमों के पास निकलकर पहुंचाई जाएँगी और वे तुझसे कहेंगी, तेरे मित्रों ने तुझे बहका दिया और उनकी इच्छा पूरी हो गई, और जब तेरे पाँव कीच में धस जाए तो वे पीछे फिर गए हैं। तेरी सब स्त्रियाँ और लड़के बाले कसदियों के पास निकाल कर पहुँचाए जाएँगे, और तू भी कसदियों के हाथ से न बचेगा, वरन तू पकड़कर बाबुल के राजा के वश में कर दिया जाएगा, और इस नगर के फूके जाने का कारण तू ही होगा। तब सिदकिय्याह ने यिर्मयाह से कहा, इन बातों को कोई न जानने पाए तो तू मारा न जाएगा। यदि हाकिम लोग यह सुनकर कि मैंने तुझसे बातचीत की है, तेरे पास आकर कहने लगे, हमें बता कि तूने राजा से क्या कहा, हमसे कोई बात न छिपा और हम तुझे न मरवा डालेंगे, और यह भी बता कि राजा ने तुझसे क्या कहा, तो तू उनसे कहना कि मैंने राजा से गिड़गिड़ाकर विनती की थी कि मुझे योनातान के घर में फिर वापिस न भेज, नहीं तो वहाँ मर जाऊँगा। फिर सब हाकिमों ने यिर्मयाह से आकर पूछा, और जैसा राजा ने उन, उसको आज्ञा दी थी, ठीक वैसा ही उसने उनको उत्तर दिया। सो वे उससे और कुछ न बोले और न वह भेद खुला। इस प्रकार जिस दिन यरूशलेम ले लिया गया, उस दिन तक वह पहरे के आँगन में ही रहा। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय उनतालीस। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय उनतालीस। यहूदा के राजा सिदकिय्याह के राज्य के नौवें वर्ष के दसवें महीने में बाबुल के राजा नबूकदनेस्सर ने अपनी सारी सेना समेत यरूशलेम पर चढ़ाई करके उसे घेर लिया और सिदकिय्याह के राज्य के ग्यारहवें वर्ष के चौथे महीने के नौवें दिन को उस नगर की शहर पनाह तोड़ी गई। सो जब यरूशलेम ले लिया गया, तब नेर्गल सरेसेर और समगर्नबो और खोजों का प्रधान सरसकीम और मगों का प्रधान नेरगल सरेसेर आदि बाबुल के राजा के सब हाकिम बीच के फाटक में प्रवेश करके बैठ गए। जब यहूदा के राजा सिदकिय्याह और सब योद्धाओं ने उन्हें देखकर रात ही रात राजा की बारी के मार्ग से दोनों भीतों के बीच के फाटक से होकर नगर से निकलकर भाग चले और अरावा का मार्ग लिया। परंतु कसदियों की सेना ने उनको खदेड़कर सिदकिय्याह को यरीहो के अराबा में जा लिया और उनको बाबुल के राजा नबूकदनेस्सर के पास हमास देश के रिबला में ले गए और उसने वहाँ उनके दंड की आज्ञा दी। तब बाबुल के राजा ने सिदकिय्याह के पुत्रों को उसकी आँखों के सामने रिबला में घात किया और सब कुलीन यहूदियों को भी घात किया। उसने सिदकिय्याह की आँखों को फुड़वा डाला और उसको बाबुल ले जाने के लिए बेड़ियों में जकड़वा दिया। कसदियों ने राजभवन और प्रजा के घरों को आग लगाकर फूंक दिया और यरूशलेम की शहरपनाह को ढा दिया। तब जल्लादों का प्रधान नबूजरदान प्रजा के बचे हुओं को जो नगर में रह गए थे और जो लोग उसके पास भाग आए थे उनको, अर्थात प्रजा में से जितने रह गए उन सबको बंधुआ करके बाबुल को ले गया। परंतु प्रजा में से जो ऐसे कंगाल थे जिनके पास कुछ न था, उनको जल्लादों का प्रधान नबूजरदान यहूदा देश में छोड़ गया और जाते समय उनको दाख की बारियाँ और खेत दे दिए। बाबुल के राजा नबूकदनेस्सर ने जल्लादों के प्रधान नबूजरदान को यिर्मयाह के विषय में यह आज्ञा दी कि उसको लेकर उस पर कृपादृष्टि बनाए रखना और उसकी कुछ हानि न करना, और जैसा वह तुझसे कहे वैसा ही उससे व्यवहार करना। सो जल्लादों के प्रधान नबूजरदान और खोजों के प्रधान नबूशजबान और मंगों के प्रधान नेरगल सरेसेर और ज्योतिषियों के सरदार और बाबुल के राजा के सब प्रधानों ने लोगों को भेजकर यिर्मयाह को पहरे के आँगन में बुलवा लिया और गदल्याह को जो अहीकाम का पुत्र और शापान का पोता था सौंप दिया कि वह उसे घर पहुँचाए। तब से वह लोगों के साथ रहने लगा। जब यिर्मयाह पहरे के आँगन में कैद था, तब यहोवा का यह वचन उसके पास पहुँचा कि जाकर एबेद-मेलेक कुशी से कह कि इस्राएल का परमेश्वर सेनाओं का यहोवा तुझसे यो कहता है, देख, मैं अपने वे वचन जो मैंने इस नगर के विषय में कहे हैं, इस प्रकार पूरा करूँगा, कि इसका कुशल न होगा, हानि ही होगी, और उस समय उनका पूरा होना तुझे दिखाई पड़ेगा। परंतु यहोवा की यह वाणी है कि उस समय मैं तुझे बचाऊँगा, और जिन मनुष्यों से तू भय खाता है, तू उनके वश में नहीं किया जाएगा, क्योंकि मैं तुझे निश्चय बचाऊँगा और तू तलवार से न मरेगा, तेरा प्राण बचा रहेगा। यहोवा की यह वाणी है। यह इस कारण होगा कि तूने मुझ परमेश्वर पर भरोसा रखा है। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय चालीस। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय चालीस। जब जल्लादों के प्रधान नबूजरदान ने यिर्मयाह को रामा में उन सब यरूशलेमी और यहूदी बंधुओं के बीच हथकड़ियों से बंधा हुआ पाकर जो बाबुल जाने को थे छुड़ा लिया। उसके बाद यहोवा का वचन उसके पास पहुँचा। जल्लादों के प्रधान नबूजरदान ने यिर्मयाह को उस समय उसके पास बुला लिया और कहा, इस स्थान पर यह जो विपत्ति पड़ी है, वह तेरे परमेश्वर यहोवा की कही हुई थी। और जैसा यहोवा ने कहा था, वैसा ही उसने पूरा भी किया है। तुम लोगों ने जो यहोवा के विरुद्ध पाप किया और उसकी आज्ञा नहीं मानी, इस कारण तुम्हारी यह दशा हुई है। अब मैं तेरी इन हथकड़ियों को काटे देता हूँ, और यदि मेरे संग बाबुल में जाना तुझे अच्छा लगे तो चल, वहाँ मैं तुझ पर कृपा दृष्टि रखूँगा, और यदि मेरे संग बाबुल जाना तुझे न भाए तो यही रह जा। देख, सारा देश तेरे सामने पड़ा है। जिधर जाना तुझे अच्छा और ठीक जचे, उधर ही चला जा। वह वही था कि नबूजरदान ने फिर उससे कहा, गदल्याह जो अहीकाम का पुत्र और शापान का पोता है, जिसको बाबुल के राजा ने यहूदा के नगरों पर अधिकारी ठहराया है, उसके पास लौट जा और उसके संग लोगों के बीच रह। वह जहाँ कहीं तुझे जाना ठीक जाना पड़े, वही चला जा। सो जल्लादों के प्रधान ने उसको सीधा और कुछ द्रव्य भी देकर विदा किया। तब यिर्मयाह अहीकाम के पुत्र गदल्याह के पास मिस्पा को गया और वहाँ उन लोगों के बीच जो देश में रह गए थे रहने लगा। योद्धाओं के जो दल देहात में थे, जब उनके सब प्रधानों ने अपने जनों समेत सुना कि बाबुल के राजा ने अहीकाम के पुत्र गदल्याह को देश का अधिकारी ठहराया है और देश के जिन कंगाल लोगों को वह बाबुल को नहीं ले गया, क्या पुरुष, क्या स्त्री, क्या बाल बच्चे, उन सबों को उसे सौंप दिया है। तब नतन्याह का पुत्र इश्माएल, कारेह के पुत्र योहानान और योनातान और तन्नुसेत का पुत्र सरायाह, एपे नतोपावासी के पुत्र और किसी माकावासी का पुत्र याजन्याह अपने जनों समेत गदल्याह के पास मिस्पा में आए और गदल्याह को अहीकाम का पुत्र और शापान का पोता था, उसने उनसे और उनके जनों से शपथ खाकर कहा, कसदियों के अधीन रहने से मत डरो। इसी देश में रहते हुए बाबुल के राजा के अधीन रहो, तब तुम्हारा भला होगा। मैं तो इसलिए मिस्पा में रहता हूँ कि जो कसदी लोग हमारे यहाँ आए, उनके सामने हाजिर हुआ करूँ। परंतु तुम दाखमधु और धूपकाल के फल और तेल को बटोर के अपने बर्तनों में रखो और अपने लिए हुए नगरों में बसे रहो। फिर जब मोआबियों, अम्मोनियों, एदोमियों और अन्य जातियों के बीच रहने वाले सब यहूदियों ने सुना कि बाबुल के राजा ने यहूदियों में से कुछ लोगों को बचा लिया और उन पर गदल्याह को, जो अहीकाम का पुत्र और शापान का पोता है, अधिकारी नियुक्त किया है, तब सब यहूदी जिन जिन स्थानों में तितर बीतर हो गए थे, वहाँ से लौटकर यहूदा के मिस्पा नगर में गदल्याह के पास आए और बहुत दाखमधु और धुपकाल के फल बटोरने लगे। तब कारेह का पुत्र योहानान और मैदान में रहने वाले योद्धाओं के सब दलों के प्रधान मिस्पा में गदल्याह के पास आकर कहने लगे, क्या तू जानता है कि अमोनियों के राजा बालिस ने नतन्याह के पुत्र इश्माएल को तुझे जान से मारने के लिए भेजा है? परंतु अहीकाम के पुत्र गदल्याह ने उनकी प्रतीति न की। फिर कारेह के पुत्र योहानान ने गदल्याह में मिस्पा में छिपकर कहा, मुझे जानकर नतन्याह के पुत्र इश्माएल को मार डालने दे और कोई इसे न जानेगा। वह क्यों तुझे मार डाले? और जितने यहूदी लोग तेरे पास इकट्ठे हुए हैं, वे क्यों तीतर बीतर हो जाए और बचे हुए यहूदी क्यों नाश हो? अहीकाम के पुत्र गदल्याह ने कारेह के पुत्र योहानान से कहा, ऐसा काम मत कर, तू इश्माएल के विषय में झूठ बोलता है। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय इकतालीस। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय इकतालीस। और सातवें महीने में ऐसा हुआ कि इश्माएल जो नतन्याह का पुत्र और एलीशामा का पोता और राजवंश का और राजा के प्रधान पुरुषों में से था, सो दस जन संग लेकर मिस्पा में अहीकाम के पुत्र गदल्याह के पास आया। वहाँ मिस्पा में उन्होंने एक संग भोजन किया। तब नतन्याह के पुत्र इश्माएल और उसके संग के दस जनों ने उठकर गदल्याह को, जो अहीकाम का पुत्र और शापान का पोता था और जिसे बाबुल के राजा ने देश का अधिकारी ठहराया था, उसे तलवार से ऐसा मारा कि वह मर गया। और इश्माएल ने गदल्याह के संग जितने यहूदी मिस्पा में थे और जो कसदी योद्धा वहाँ मिले, उन सबों को मार डाला। गदल्याह के मार डालने के दूसरे दिन जब कोई इसे न जानता था, तब शकेम और शिलो और शोमरोन के अस्सी पुरुष दाढ़ी मुंडाए, वस्त्र फाड़े और शरीर चिरे हुए और हाथों में अन्न बलि और लोबान लिए हुए यहोवा के भवन में जाने को आते दिखाई दिए। तब नतन्याह का पुत्र इश्माएल उनसे मिलने को मिस्पा से निकला और रोता हुआ चला। जब वह उनसे मिला तब कहा कि अहीकाम के पुत्र गदल्याह के पास चलो। जब वे उस नगर में आए तब नतन्याह के पुत्र इश्माएल ने अपने संगी जनों समेत उनको घात करके गड्ढे में फेंक दिया। परंतु उनमें से दस मनुष्य इश्माएल से कहने लगे, हमको न मार, क्योंकि हमारे पास मैदान में रखा हुआ गेहूँ, जव, तेल और मधु है। सो उसने उन्हें छोड़ दिया और उनके भाइयों के साथ नहीं मारा। जिस गड्ढे में इश्माएल ने उन लोगों की सब लोथे जिन्हें उसने मारा था, गदल्याह की लोथ के पास फेंक दी थी। यह वही गड्ढा है जिसे आसा राजा ने इसराइल के राजा बाशा के डर के मारे खुदवाया था। उसको नतन्याह के पुत्र इश्माएल ने मारे हुओं से भर दिया। तब जो लोग मिस्पा में बचे हुए थे, अर्थात राजकुमारियाँ और जितने और लोग मिस्पा में रह गए थे, जिन्हें जल्लादों के प्रधान नबूजरदान ने अहीकाम के पुत्र गदल्याह को सौंप दिया था, उन सबों को नतन्याह का पुत्र इश्माएल बंधुआ करके अम्मोनी के पास ले जाने को चला। जब कारेह के पुत्र योहानान ने और योद्धा के दलों के उन सब प्रधानों ने जो उसके संग थे, सुना कि नतन्याह के पुत्र इश्माएल ने यह सब बुराई की है, तब वे सब जनों को लेकर नतन्याह के पुत्र इश्माएल से लड़ने को निकले और उनको उस बड़े जलाशय के पास पाया जो गिबोन में है।
कारेह के पुत्र योहानान को और दलों के सब प्रधानों को देखकर जो उसके संग थे, इश्माएल के साथ जो लोग थे वे सब आनंदित हुए। और जितने लोगों को इश्माएल मिस्पा से बंधुआ करके लिया जाता था, वे पलटकर कारेह के पुत्र योहानान के पास चले आए। परंतु नतन्याह का पुत्र इश्माएल आठ पुरुष समेत योहानन के हाथ से बचकर अम्मोनियों के पास चला गया। तब प्रजा में से जितने बच गए थे, अर्थात जिन योद्धाओं, स्त्रियों, बाल बच्चों और खोजों को कारेह का पुत्र योहानान अहीकाम के पुत्र गदल्याह के मिस्पा में मारे जाने के बाद नतन्याह के पुत्र इश्माएल के पास से छुड़ाकर गिबोन से फेर ले आया था, उनको वह अपने सब संगी दलों के प्रधानों समेत लेकर चल दिया। और बेतलहेम के निकट जो किम्माह की सराय है, उसमें वे इसलिए टिक गए कि मिस्र में जाए, क्योंकि वे कसदियों से डरते थे। इसका कारण यह था कि अहीकाम का पुत्र गदल्याह, जिसे बाबुल के राजा ने देश का अधिकारी ठहराया था, उसे नतन्याह के पुत्र इश्माएल ने मार डाला था। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय बयालीस। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय बयालीस। तब कारेह का पुत्र योहानान, योशायाह का पुत्र याजन्याह, दलों के सब प्रधान और छोटे से लेकर बड़े तक सब लोग यिर्मयाह भविष्यवक्ता के पास आकर कहने लगे, हमारी विनती ग्रहण करके अपने परमेश्वर यहोवा से हम सबके बचे हुए के लिए प्रार्थना कर, क्योंकि तू अपनी आँखों से देख रहा है कि हम जो पहले बहुत थे, अब थोड़े ही बच गए हैं। इसलिए प्रार्थना कर कि तेरा परमेश्वर यहोवा हमको बताए कि हम किस मार्ग से चले और कौन सा काम करे। सो यिर्मयाह भविष्यवक्ता ने उनसे कहा, मैंने तुम्हारी सुनी है। देखो, मैं तुम्हारे वचनों के अनुसार तुम्हारे परमेश्वर यहोवा से प्रार्थना करूँगा, और जो उत्तर यहोवा तुम्हारे लिए देगा, मैं तुमको बताऊँगा। मैं तुमसे कोई बात न छिपाऊँगा। तब उन्होंने यिर्मयाह से कहा, यदि तेरा परमेश्वर यहोवा तेरे द्वारा हमारे पास कोई वचन पहुँचाए और हम उसके अनुसार न करें तो यहोवा हमारे बीच में सच्चा और विश्वास योग्य साक्षी ठहरे। चाहे वह भली बात हो चाहे बुरी तो भी हम अपने परमेश्वर यहोवा की आज्ञा जिसके पास हम तुझे भेजते हैं मानेंगे, क्योंकि जब हम अपने परमेश्वर यहोवा की बात माने, तब हमारा भला हो। दस दिन के बीतने पर यहोवा का वचन यिर्मयाह के पास पहुँचा। तब उसने कारेह के पुत्र योहानान को, उसके साथ के दलों के प्रधानों को और छोटे से लेकर बड़े तक जितने लोग थे उन सबों को बुलाकर उनसे कहा, इसराइल का परमेश्वर यहोवा, जिसके पास तुमने मुझको इसलिए भेजा कि मैं तुम्हारी विनती उसके आगे कह सुनाऊं, वह यो कहता है, यदि तुम इसी देश में रह जाओ, तब तो मैं तुमको नाश नहीं करूँगा, वरन बनाए रखूँगा और तुम्हें न उखाड़ूँगा, वरन रोपे रखूँगा, क्योंकि तुम्हारी जो हानि मैंने की है, उससे मैं पछताता हूँ। तुम बाबुल के राजा से डरते हो, सो उससे मत डरो। यहोवा की यह वाणी है, उससे मत डरो, क्योंकि मैं तुम्हारी रक्षा करने और तुमको उसके हाथ से बचाने के लिए तुम्हारे साथ हूँ। मैं तुम पर दया करूँगा कि वह भी तुम पर दया करके तुमको तुम्हारी भूमि पर फिर से बसा देगा। परंतु यदि तुम यह कहकर कि हम इस देश में न रहेंगे, अपने परमेश्वर यहोवा की बात न मानो और कहो कि हम तो मिस्र देश जाकर वहीं रहेंगे, क्योंकि वहाँ न हम युद्ध देखेंगे, न नरसिंगे का शब्द सुनेंगे और न हमको भोजन की घटी होगी। तो हे बचे हुए यहूदियों, यहोवा का यह वचन सुनो। इसराइल का परमेश्वर सेनाओं का यहोवा यो कहता है कि यदि तुम सचमुच मिस्र की ओर जाने का मुँह करो और वहाँ रहने के लिए जाओ तो ऐसा होगा कि जिस तलवार से तुम डरते हो, वहीं वहाँ मिस्र देश में तुमको जालेगी। और जिस महँगी का भय तुम खाते हो, वह मिस्र देश में तुम्हारा पीछा न छोड़ेगी, और वही तुम मरोगे। जितने मनुष्य मिस्र में रहने के लिए उसकी ओर मुँह करे, वे सब तलवार, महँगी और मरी से मरेंगे, और जो विपत्ति मैं उनके बीच डालूँगा, उससे कोई बचा न रहेगा। इसराइल का परमेश्वर सेनाओं का यहोवा यो कहता है कि जिस प्रकार से मेरा कोप और जलजलाहट यरूशलेम के निवासियों पर भड़क उठी थी, उसी प्रकार से यदि तुम मिस्र में जाओ तो मेरी जलजलाहट तुम्हारे ऊपर ऐसी भड़क उठेगी कि लोग चकित होंगे और तुम्हारी उपमा देकर शाप दिया करेंगे और तुम्हारी निंदा करेंगे।
तुम इस स्थान को फिर न देख पाओगे। हे बचे हुए यहूदियों, यहोवा ने तुम्हारे विषय में कहा है, मिस्र में मत जाओ। तुम निश्चय जानो कि मैंने आज तुमको चिताकर यह बात बता दी है, क्योंकि जब तुमने मुझको यह कहकर अपने परमेश्वर यहोवा के पास भेज दिया है कि हमारे निमित्त हमारे परमेश्वर यहोवा से प्रार्थना कर और जो कुछ हमारा परमेश्वर यहोवा कहे, उसी के अनुसार हमको बता और हम वैसा ही करेंगे। तब तुम जानबूझ के अपने ही को धोखा देते थे। देखो, मैं आज तुमको बताए देता हूँ, परंतु और जो तुम्हारे परमेश्वर यहोवा ने तुमसे कहने के लिए मुझको भेजा है, उसमें से तुम कोई बात नहीं मानते। अब तुम निश्चय जानो कि जिस स्थान में तुम परदेशी होके रहने की इच्छा करते हो, उसमें तुम तलवार, महँगी और मरी से मर जाओगे। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय तैतालीस। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय तैतालीस। जब यिर्मयाह उनके परमेश्वर यहोवा के सब वचन कह चुका, जिनके कहने के लिए उसने उसको उन सब लोगों के पास भेजा था, तब योशायाह के पुत्र अजर्याह और कारेह के पुत्र योहानान और सब अभिमानी पुरुषों ने यिर्मयाह से कहा, तू झूठ बोलता है। हमारे परमेश्वर यहोवा ने तुझे यह कहने के लिए नहीं भेजा कि मिस्र में रहने के लिए मत जाओ, परंतु नेरिय्याह का पुत्र बारूक तुझको हमारे विरुद्ध उस्काता है कि हम कसदियों के हाथ में पड़े और वे हमको मार डाले व बंधुआ करके बाबुल को ले जाए। सो कारेह का पुत्र योहानान और दलों के सब प्रधानों और सब लोगों ने यहोवा की यह आज्ञा न मानी कि वे यहूदा के देश में ही रहे। और कारेह का पुत्र योहानान और दलों के और सब प्रधान उन यहूदियों को जो अन्य जातियों के बीच तीतर बीतर हो गए थे और उनमें से लौटकर यहूदा देश में रहने लगे थे, वे उनको ले गए। पुरुष, स्त्री, बाल बच्चे, राजकुमारियाँ और जितने प्राणियों को जल्लादों के प्रधान नबूजरदान ने गदल्याह को जो अहीकाम का पुत्र और शापान का पोता था, सौंप दिया था, उनको और यिर्मयाह भविष्यवक्ता और नेरिय्याह के पुत्र बारूक को भी वे ले गए और यहोवा की आज्ञा न मानकर वे मिस्र देश में तहपन्नेस नगर तक आ पहुँचे। तब यहोवा का यह वचन तहपन्नेस में यिर्मयाह के पास पहुँचा।
अपने हाथ से बड़े पत्थर ले और यहूदी पुरुषों के सामने उस पर ईट के चबूतरे में जो तहपन्नेस में फिरौन के भवन के द्वार के पास है, चुना फेर के छिपा दे और उन पुरुषों से कह कि परमेश्वर इसराइल का परमेश्वर सेनाओं का यहोवा यो कहता है, देखो, मैं बाबुल के राजा अपने सेवक नबूकदनेस्सर को बुलवा भेजूँगा और वह अपना सिंहासन इन पत्थरों से ऊपर जो मैंने छिपा रखे हैं रखेगा और अपना छत्र इनके ऊपर तनवाएगा। वह आके मिस्र देश को मारेगा। तब जो मारने वाले हो, वे मृत्यु के वश में, जो बंधुए होने वाले हो, वे बंधुआई में, और जो तलवार के लिए है, वे तलवार के वश में कर दिए जाएँगे। मैं मिस्र के देवालयों में आग लगाऊँगा, और वह उन्हें फुकवा देगा और बंधुआई में ले जाएगा। और जैसा कोई चरवाहा अपना वस्त्र ओढ़ता है, वैसा ही वह मिस्र देश को समेट लेगा और तब बेखटके चला जाएगा। वह मिस्र देश के सूर्यगृह के खंभों को तुड़वा डालेगा और मिस्र के देवालय को आग लगाकर फुकवा देगा। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय चौवालीस। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय चौवालीस। जितने यहूदी लोग मिस्र देश में मिगदोल, तहपन्नेस और नोप नगरों और पत्रोस देश में रहते थे, उनके विषय यिर्मयाह के पास यह वचन पहुँचा। इसराइल का परमेश्वर, सेनाओं का यहोवा यो कहता है कि जो विपत्ति मैं यरूशलेम और यहूदा के सब नगरों पर डाल चुका हूँ, वह सब तुम लोगों ने देखी है। देखो, वे आज के दिन कैसे उजड़े हुए और निर्जन हैं, क्योंकि उनके निवासियों ने वह बुराई की जिससे उन्होंने मुझे रीस दिलाई थी। वे जाकर दूसरे देवताओं के लिए धूप जलाते थे और उनकी उपासना करते थे, जिन्हें न तो तुम और न तुम्हारे पुरखा जानते थे। तो भी मैं अपने सब दास भविष्यवक्ताओं को बड़े यत्न से यह कहने के लिए तुम्हारे पास भेजता रहा कि यह घृणित काम मत करो, जिससे मैं घृणा करता हूँ। पर उन्होंने मेरी न सुनी और न मेरी ओर कान लगाया कि अपनी बुराई से फिरे और दूसरे देवताओं के लिए धूप न जलाए। इस कारण मेरी जलजलाहट और कोप की आग यहूदा के नगरों और यरूशलेम की सड़कों पर भड़क गई और वे आज के दिन तक उजाड़ और सुनसान पड़े हैं। अब यहोवा सेनाओं का परमेश्वर जो इसराइल का परमेश्वर है, यो कहता है, तुम लोग क्यों अपनी यह बड़ी हानि करते हो कि क्या पुरुष, क्या स्त्री, क्या बालक, क्या दूध पियुआ बच्चा, तुम सब यहूदा के बीच से नाश किए जाओगे और कोई न रहे, क्योंकि इस मिस्र देश में जहाँ तुम परदेशी होकर रहने के लिए आए हो, तुम अपने कामों के द्वारा अर्थात दूसरे देवताओं के लिए धूप जलाकर मुझे रिस दिलाते हो, जिससे तुम नाश हो जाओगे और पृथ्वी भर की सब जातियों के लोग तुम्हारी जाति की नामधराई करेंगे और तुम्हारी उपमा देकर शाप दिया करेंगे। जो जो बुराइयाँ तुम्हारे पुरखा, यहूदा के राजा और उनकी स्त्रियाँ और तुम्हारी स्त्रियाँ, वरन तुम आप यहूदा देश और यरूशलेम की सड़कों में करते थे, क्या उसे तुम भूल गए हो? आज के दिन तक उनका मन चूर नहीं हुआ और न वे डरते हैं और न मेरी उस व्यवस्था और उन विधियों पर चलते हैं जो मैंने तुम्हारे पूर्वजों को और तुमको भी सुनवाई है। इस कारण इसराइल का परमेश्वर सेनाओं का यहोवा यो कहता है, देखो, मैं तुम्हारे विरुद्ध तुम्हारी हानि करूँगा, ताकि सब यहूदियों का अंत कर दूँ, और बचे हुए यहूदी जो हट करके मिस्र देश में आकर रहने लगे हैं, वे सब मिट जाएँगे। इस मिस्र देश में छोटे से लेकर बड़े तक वे तलवार और महँगी के द्वारा मर के मिट जाएँगे और लोग उन्हें कोसेंगे और चकित होंगे और उनकी उपमा देकर शाप दिया करेंगे और निंदा भी करेंगे। सो जैसा मैंने यरूशलेम को तलवार, महँगी और मरी के द्वारा दंड दिया है, वैसा ही मिस्र देश में रहने वालों को भी दंड दूँगा कि जो बचे हुए यहूदी मिस्र देश में परदेशी होकर रहने के लिए आए हैं, यद्यपि वे यहूदा देश में रहने के लिए लौटने की बड़ी अभिलाषा रखते हैं तो भी उनमें से एक भी बचकर वहाँ लौटने न पाएगा। केवल कुछ ही भागे हुओं को छोड़ कोई भी वहाँ न लौटने पाएगा। तब मिस्र देश के पत्रोस में रहने वाले जितने पुरुष जानते थे कि उनकी स्त्रियाँ दूसरे देवताओं के लिए धूप जलाती है और जितनी स्त्रियाँ बड़ी मंडली में पास खड़ी थी, उन सबों ने यिर्मयाह को यह उत्तर दिया, जो वचन तूने हमको यहोवा के नाम से सुनाया है, उसको हम नहीं सुनने के। जो जो मन्नतें हम मान चुके हैं, उन्हें हम निश्चय पूरी करेंगी। हम स्वर्ग की रानी के लिए धूप चलाएँगे और तपावन देंगे, जैसे कि हमारे पुरखा लोग और हम भी अपने राजाओं और और हकीमों समेत यहूदा के नगरों में और यरूशलेम की सड़कों में करते थे, क्योंकि उस समय हम पेट भर के खाते और भले चंगे रहते और किसी विपत्ति में नहीं पड़ते थे। परंतु जब से हमने स्वर्ग की रानी के लिए धूप चलाना और तपावन देना छोड़ दिया, तब से हमको सब वस्तुओं की घटी है और हम तलवार और महँगी के द्वारा मिट चले हैं। और स्त्रियों ने कहा, जब हम स्वर्ग की रानी के लिए धूप चलाती और चंद्राकार रोटियाँ बनाकर तपावन देती थी, तब अपने अपने पति के बिन जाने ऐसा नहीं करती थी। तब यिर्मयाह ने कहा, क्या स्त्री, क्या पुरुष, जितने लोगों ने यह उत्तर दिया उन सबसे कहा, तुम्हारे पुरखा और तुम जो तुम्हारे राजाओं और हकीमों और लोगों समेत यहूदा देश के नगरों और यरूशलेम की सड़कों में धूप चलाते थे, क्या वह यहोवा के ध्यान में नहीं आया? क्या उसने उनको स्मरण न किया? सो जब यहोवा तुम्हारे बुरे और सब घृणित कामों को और अधिक न सह सका, तब तुम्हारा देश उजड़कर निर्जन और सुनसान हो गया। यहाँ तक कि लोग उसकी उपमा देकर शाप दिया करते हैं, जैसे कि आज होता है, क्योंकि तुम धूप चलाकर यहोवा के विरुद्ध पाप करते और उसकी नहीं सुनते थे, और उसकी व्यवस्था और विधियों और चितौनियों के अनुसार नहीं चले। इस कारण यह विपत्ति तुम पर आ पड़ी है, जैसे कि आज है। फिर यिर्मयाह ने उन सब लोगों से और उन सब स्त्रियों से कहा, हे सारे मिस्र देश में रहने वाले यहूदियों, यहोवा का वचन सुनो। इसराइल का परमेश्वर सेनाओं का यहोवा यो कहता है कि तुमने और तुम्हारी स्त्रियों ने मन्नतें मानी और यह कहकर उन्हें पूरी करते हो कि हमने स्वर्ग की रानी के लिए धूप चलाने और तपावन देने की जो जो मन्नतें मानी है, उन्हें हम अवश्य ही पूरी करेंगे। और तुमने अपने हाथों से ऐसा ही किया। सो अब तुम अपनी अपनी मन्नतों को मानकर पूरी करो। परंतु हे मिस्र में रहने वाले सारे यहूदियों, यहोवा का वचन सुनो। सुनो, मैंने अपने बड़े नाम की शपथ खाई है कि अब पूरे मिस्र देश में कोई यहूदी मनुष्य मेरा नाम लेकर फिर कभी यह न कहने पाएगा कि प्रभु यहोवा के जीवन की सौगंध।
सुनो, अब मैं उनकी भलाई नहीं, हानि ही की चिंता करूँगा। सो मिस्र देश में रहने वाले सब यहूदी तलवार और महँगी के द्वारा मिटकर नाश हो जाएँगे, जब तक कि उनका सर्वनाश न हो जाए, और जो तलवार से बचकर और मिस्र देश से लौटकर यहूदा देश में पहुँचेंगे, वे थोड़े ही होंगे। और मिस्र देश में रहने के लिए आए हुए सब यहूदियों में से जो बच जाएँगे, वे जान लेंगे कि किसका वचन पूरा हुआ, मेरा व उनका। इस बात का मैं यह चिन्ह देता हूँ, यहोवा की यह वाणी है कि मैं तुम्हें इसी स्थान में दंड दूँगा, जिसे तुम जान लोगे कि तुम्हारी हानि करने में मेरे वचन निश्चय पूरे होंगे। यहोवा यो कहता है, देखो, जैसा मैंने यहूदा के राजा सिदकिय्याह को उसके शत्रु अर्थात उसके प्राण के खोजी बाबुल के राजा नबूकदनेस्सर के हाथ में कर दिया, वैसे ही मैं मिस्र के राजा फिरौन होप्रा को भी उसके शत्रुओं के अर्थात उसके प्राण की खोजियों के हाथ में कर दूँगा। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय पैतालीस। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय पैतालीस। योशिय्याह के पुत्र यहूदा के राजा यहोयाकीम के राज्य के चौथे वर्ष में जब नेरिय्याह का पुत्र बारूक यिर्मयाह भविष्यवक्ता से भविष्यवाणी के ये वचन सुनकर पुस्तक में लिख चुका था, तब उसने उससे यह वचन कहा कि इस्राएल का परमेश्वर यहोवा तुझसे यो कहता है, हे बारूक, तूने कहा हाय मुझ पर, क्योंकि यहोवा ने मुझे दुख पर दुख दिया है। मैं कराहते कराहते थक गया और मुझे कुछ चैन नहीं मिलता। तू यो कह, यहोवा यो कहता है कि देख, इस सारे देश को जिसे मैंने बनाया था, उसे मैं आप ढा दूँगा, और जिनको मैंने रोपा था, उन्हें स्वयं उखाड़ फेंकूँगा। इसलिए सुन, क्या तू अपने लिए बड़ाई खोज रहा है? उसे मत खोज, क्योंकि यहोवा की यह वाणी है कि मैं सारे मनुष्यों पर विपत्ति डालूँगा, परंतु जहाँ कहीं तू जाएगा, वहाँ मैं तेरा प्राण बचाकर तुझे जीवित रखूँगा। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय छियालीस। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय छियालीस। अन्य जातियों के विषय यहोवा का जो वचन यिर्मयाह भविष्यवक्ता के पास पहुँचा, वह यह है। मिस्र के विषय मिस्र के राजा फिरौन निको की जो सेना परात महानद के तीर पर कर्कमोश में थी और बाबुल के राजा नबूकदनेस्सर ने उसे योशिय्याह के पुत्र यहूदा के राजा यहोयाकीम के राज्य के चौथे वर्ष में मार लिया था उस सेना के विषय, ढाले और फरिया तैयार करके लड़ने को निकट चले आओ, घोड़ों को जुतवाओ, और हे सवारों, घोड़ों पर चढ़कर टोप पहने हुए खड़े हो जाओ, भालों को पैना करो, झिलमों को पहन लो। मैं उनको व्याकुल क्यों देखता हूँ? वे विस्मित होकर पीछे हट गए और उनके शूरवीर गिराए गए और उतावली करके भाग गए। वे पीछे देखते भी नहीं, क्योंकि यहोवा की यह वाणी है कि चारों ओर भय ही भय है। न वेग चलने वाला भागने पाएगा और न वीर बचने पाएगा, क्योंकि उत्तर की दिशा में परात महानद के तीर पर वे सब ठोकर खाकर गिर पड़े। यह कौन है जो नील नदी की नाई जिसका जल महानदों का सा उछलता हुआ बढ़ा चल आता है? मिस्र नील नदी की नाई बढ़ता है और उसका जल महानदों का सा उछलता है और वह कहता है, मैं चढ़कर पृथ्वी को भर दूँगा, मैं निवासियों समेत नगर नगर को नाश कर दूँगा। हे मिस्री सवारों, चढ़ो। हे रथियों, बहुत ही वेग से चलाओ। हे ढाल पकड़ने वाले कुशी और पुतीवीरों, हे धनुर्धारी लुदियो, चले आओ, क्योंकि वह दिन सेनाओं के यहोवा प्रभु के पलटा लेने का दिन होगा, जिसमें वह अपने द्रोहियों से पलटा लेगा। सो तलवार खाकर तृप्त होगी और उनका लोहू पीकर छक जाएगी, क्योंकि उत्तर के देश में परात महानद के तीर पर सेनाओं के यहोवा प्रभु का यज्ञ है। हे मिस्र की कुमारी, कन्या, गिलाद को जाकर बलसान औषधि ले। तू व्यर्थ ही बहुत इलाज करती है, क्योंकि तू चंगी तो नहीं होगी। सब जाति के लोगों ने सुना है कि तू नीच हो गई और पृथ्वी तेरी चिल्लाहट से भर गई है। वीर से वीर ठोकर खाकर गिर पड़े। वे दोनों एक संग गिर गए हैं। यहोवा ने यिर्मयाह भविष्यवक्ता से इस विषय का कि बाबुल का राजा नबूकदनेस्सर क्यों कर आकर मिस्र देश को मार लेगा, यह वचन भी कहा कि मिस्र में वर्णन करो और मिगदोल में सुनाओ, हाँ, और नोप और तपन्नेस में सुनाकर यह कहो कि खड़ा होकर तैयार हो जाओ, क्योंकि तेरी चारों ओर सब कुछ तलवार खा गई है। तेरे बलवंत जन क्यों बिलाए गए हैं? यहोवा ने उन्हें ढकेल दिया, इस कारण वे खड़े न रह सके। उसने बहुतों को ठोकर खिलाई। हाँ, ये एक दूसरे पर गिर पड़े और वे कहने लगे, उठो, चलो, हम कराल तलवार के डर के मारे अपने अपने लोगों को और अपनी अपनी जन्मभूमि में फिर लौट जाए। वहाँ वे पुकार के कहते हैं कि मिस्र का राजा फिरौन सत्यानाश हुआ, क्योंकि उसने अपना बहुमूल्य अवसर खो दिया है। वह राजाधिराज जिसका नाम सेनाओं का यहोवा है, उसकी यह वाणी है कि मेरे जीवन की सौगंध, जैसा ताबोर और और पहाड़ों में और जैसा कर्मेल समुद्र के किनारे है, वैसा ही वह आएगा। हे मिस्र की रहने वाली पुत्री, बंधुआई में जाने का सामान तैयार कर, क्योंकि नोप नगर उजाड़ और ऐसा भस्म हो जाएगा कि उसमें कोई भी न रहेगा। मिस्र बहुत ही सुंदर बछिया तो है, परंतु उत्तर दिशा से नाश चला आता है। बस वह आ ही गया है, और उसके जो सिपाही किराए पर आए हैं, वह पोसे हुए बछड़ों के समान है कि उन्होंने मुँह मोड़ा और एक संग भाग गए और खड़े नहीं रहे, क्योंकि उनकी विपत्ति का दिन और दंड पाने का समय आ गया। उसकी आहट सर्प के भागने की सी होगी, क्योंकि वे वृक्षों के काटने वालों की सेना और कुल्हाड़ियाँ लिए हुए उसके विरुद्ध चढ़ाएँगे। यहोवा की यह वाणी है कि चाहे उसका वन बहुत ही घना भी हो, परंतु वे उसको काट डालेंगे, क्योंकि वे टिड्डियों से भी अधिक अनगिनत है। मिस्री कन्या लज्जित होगी, क्योंकि वह उत्तर दिशा के लोगों के वश में कर दी जाएगी। इसराइल का परमेश्वर सेनाओं का यहोवा कहता है कि देखो, मैं तो नगरवासी आमोन और फिरौन राजा, उसके सब देवताओं और राजाओं समेत मिस्र को और फिरौन को उनके समेत जो उस पर भरोसा रखते हैं दंड देने पर हूँ, और मैं उनको बाबुल के राजा नबूकदनेस्सर और उसके कर्मचारियों के वश में कर दूँगा, जो उनके प्राण के खोजी है, और उसके बाद वह प्राचीन काल की नाई फिर बसाया जाएगा। यहोवा की यह वाणी है। परंतु हे मेरे दास याकूब, तू मत डर, और हे इस्राएल, विस्मित न हो, क्योंकि मैं तुझे और तेरे वंश को बंधुआई के दूर देश से छुड़ा ले आऊँगा। सो याकूब लौटकर चैन और सुख से रहेगा, और कोई उसे डराने न पाएगा। हे मेरे दास याकूब, यहोवा की यह वाणी है कि तू मत डर, क्योंकि मैं तेरे संग हूँ। और यद्यपि उन सब जातियों का जिनमें मैं तुझे बरबस कर दूँगा, अंत कर डालूँगा, पर तेरा अंत न करूँगा। तेरी ताड़ना मैं विचार करके करूँगा और तुझे किसी प्रकार से निर्दोष न ठहराऊँगा।
यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय सैतालीस। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय सैतालीस। फिरौन के गज्जा नगर को जीत लेने से पहले यिर्मयाह भविष्यवक्ता के पास पलिश्तियों के विषय यहोवा का यह वचन पहुँचा। यहोवा यो कहता है कि देखो, उत्तर दिशा से उमड़ने वाली नदी जो देश को उस सब समेत जो उसमें है और निवासियों समेत नगर को डुबो लेगी, तब मनुष्य चिल्लाएँगे, वरन देश के सब रहने वाले हाय हाय करेंगे। शत्रुओं के बलवंत घोड़ों की टाप, रथों के वेग से चलने और उनके पहियों के चलने का कोलाहल सुनकर पिता के हाथ पांव ऐसे ढीले पड़ जाएँगे कि वह मुँह मोड़कर अपने लड़कों को भी न देखेगा, क्योंकि सब पलिश्तियों के नाश होने का दिन आ गया है, और सोर और सिदोन के सब बचे हुए सहायक मिट जाएँगे, क्योंकि यहोवा पलिश्तियों को जो कप्तोर नाम समुद्र तीर के बचे हुए रहने वाले हैं, उनको भी नाश करने पर है। गज्जा के लोग सिर मुंडाए हैं। अश्कलोन जो पलिश्तियों के नीचान में अकेला रह गया है, वह भी मिटाया गया है। तू कब तक अपनी देह चीरता रहेगा? हे यहोवा की तलवार, तू कब तक शांत न होगी? तू अपनी मियान में घुस जा, शांत हो और थमी रह। तू क्यों कर थम सकती है? क्योंकि यहोवा ने तुझको आज्ञा देकर अश्कलोन और समुद्र तीर के विरुद्ध ठहराया है। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय अड़तालीस। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय अड़तालीस। मोआब के विषय इसराइल का परमेश्वर सेनाओं का यहोवा यो कहता है, नबू पर हाय, क्योंकि वह नाश हो गया। किर्यातैम की आशा टूट गई, वह ले लिया गया है। ऊंच गढ़ निराश और विस्मित हो गया है। मोआब की प्रशंसा जाती रही, हेशबोन में उसकी हानि की कल्पना की गई है। आओ हम उसको ऐसा नाश करें कि वह राज्य न रह जाए। हे मदमेन, तू भी सुनसान हो जा, तलवार तेरे पीछे पड़ेगी। होरोनैम में चिल्लाहट का शब्द सुनो, नाश और बड़े दुख का शब्द सुनाई देता है। मोआब का सत्यानाश हो रहा है, उसके नन्हे बच्चों की चिल्लाहट सुन पड़ी, क्योंकि लोहित की चढ़ाई में लोग लगातार रोते हुए चढ़ेंगे और होरोनैम की उतार में नाश की चिल्लाहट का संकट हुआ है। भागो, अपना अपना प्राण बचाओ, उस अधमुए पेड़ के समान हो जाओ जो जंगल में होता है, क्योंकि तू जो अपने कामों और संपत्ति पर भरोसा रखता है, इस कारण तू भी पकड़ा जाएगा और कमोश देवता भी अपने याजकों और हाकिमों समेत बंधुआई में जाएगा। यहोवा के वचन के अनुसार नाश करने वाले तुम्हारे हर एक नगर पर चढ़ाई करेंगे और कोई नगर न बचेगा। निचान वाले और पहाड़ पर की चौरस भूमि वाले दोनों नाश किए जाएँगे। मुआब के पंख लगा दो ताकि वह उड़कर दूर हो जाए, क्योंकि उसके नगर ऐसे उजाड़ हो जाएँगे कि उनमें कोई भी न बसने पाएगा। शापित है वह जो यहोवा का काम आलस्य से करता है, और वह भी जो अपनी तलवार लोहू बहाने से रोक रखता है। मोआब बचपन ही से सुखी है, उसके नीचे तलछट है, वह एक बर्तन से दूसरे बर्तन में उंडेला नहीं गया और न बंधुआई में गया, इसलिए उसका स्वाद उसमें स्थिर है और उसकी गंध जो कि त्यों बनी रहती है। इस कारण यहोवा की यह वाणी है, ऐसे दिन आएँगे कि मैं लोगों को उसके उंडेलने के लिए भेजूँगा और वे उसको उंडेलेंगे और जिन घड़ों में वह रखा हुआ है उनको छूछे करके फोड़ डालेंगे। तब जैसे इज़राइल के घराने को बेतेल से लज्जित होना पड़ा, जिस पर वे भरोसा रखते थे, वैसे ही मोआबी लोग कमोश से लज्जित होंगे। तुम कैसे कह सकते हो कि हम वीर और पराक्रमी योद्धा है? मोआब तो नाश हुआ, उसके नगर भस्म हो गए और उसके चुने हुए जवान घात होने को उतर गए। राजाधिराज जिसका नाम सेनाओं का यहोवा है, उसकी यही वाणी है। मोआब की विपत्ति निकट आ गई और उसके संकट में पड़ने का दिन बहुत ही वेग से आता है। उसके आसपास के सब रहने वालों और उसकी कीर्ति के सब जानने वालों उसके लिए विलाप करो। कहो, हाय, वह मज़बूत सोटा और सुंदर छड़ी कैसे टूट गई। हे दीबोन की रहने वाली, तू अपना विभव छोड़कर प्यासी बैठी रह, क्योंकि मोआब के नाश करने वाले ने तुझ पर चढ़ाई करके तेरे दृढ़ गढ़ों को नाश किया है। अरोएर की रहने वाली, तू मार्ग में खड़ी होकर ताकती रह। जो भागता है उससे और जो बच निकलती है उससे पूछ कि क्या हुआ है। मोआब की आशा टूटेगी, वह विस्मित हो गया। तुम हाय हाय करो और चिल्लाओ, अर्नोन में भी यह बताओ कि मोआब नाश हुआ है। चौरस भूमि के देश में होलोन, यहसा, मेपात, दिबोन, नबो, बेत दिबलातैम, और किर्यातैम, बेतमकालूम, बेतमोन और किरियोत, बोस्त्रा और क्या दूर क्या निकट मोआब देश के सारे नगरों में दंड की आज्ञा पूरी हुई है। यहोवा की यह वाणी है, मोआब का सिंग कट गया और भुजा टूट गई है। उसको मतवाला करो, क्योंकि उसने यहोवा के विरुद्ध बढ़ाई मारी है। इसलिए मोआब अपनी छांट में लौटेगा और ठट्टों में उड़ाया जाएगा। क्या तूने भी इसराइल को ठट्टों में नहीं उड़ाया? क्या वह चोरों के बीच पकड़ा गया था कि जब तू उसकी चर्चा करता, तब तू सिर हिलाता था? हे मोआब के रहने वालों अपने अपने नगर को छोड़कर ढांग की दरार में बसो। उस पंडुकी के समान हो जो गुफा के मुँह की एक ओर घोंसला बनाती हो। हमने मोआब के गर्व के विषय में सुना है कि वह अत्यंत अभिमानी है। उसका गर्व, अभिमान और अहंकार और उसका मन फूलना प्रसिद्ध है। यहोवा की यह वाणी है, मैं उसके रोप को भी जानता हूँ कि वह व्यर्थ ही है। उसके बड़े बोल से कुछ बन न पड़ा। इस कारण मैं मोआबियों के लिए हाय हाय करूँगा। हाँ, मैं सारे मोआबियों के लिए चिल्लाऊँगा। किर्हेरेस के लोगों के लिए विलाप किया जाएगा। हे सिबमा की दाखलता, मैं तुम्हारे लिए याजेर से भी अधिक विलाप करूँगा। तेरी डालियाँ तो ताल के पार बढ़ गई, बरन याजेर के तार तक भी पहुँचती, पर नाश करने वाला तेरे धूपकाल के फलों पर और तोड़ी हुई दाखों पर भी टूट पड़ा है। फल वाली बारियों से और मोआब के देश से आनंद और मगन होना उठ गया है। मैंने ऐसा किया कि दाखरस के कुंडों में कुछ दाख मधु न रहा। लोग फिर ललकारते हुए दाख न रौनते। जो ललकार होने वाली है, वह अब नहीं होगी। हेशबोन की चिल्लाहट सुनकर लोग एलाले और यहस तक और सोआर से होरोनैम और एगलत शलीशिया तक भी चिल्लाते हुए भागे चले गए हैं, क्योंकि निमरीम का जल भी सूख गया है। और यहोवा की यह वाणी है कि मैं ऊँचे स्थान पर चढ़ावा चढ़ाना और देवताओं के लिए धूप जलाना दोनों को मोआब में बंद कर दूँगा। इस कारण मेरा मन मोआब और किर्हेरेस के लोगों के लिए बासुली सा रो रो कर आलापता है, क्योंकि जो कुछ उन्होंने कमाकर बचाया है, वह नाश हो गया है, क्योंकि सबके सिर मुंडे गए और सबकी दाढ़ियाँ नोची गई, सबके हाथ चीरे हुए और सबकी कमरों में टाट बंधा हुआ है।
मोआब के सब घरों की छतों पर और सब चौकों में रोना पीटना हो रहा है, क्योंकि मैंने मोआब को तुच्छ बर्तन की नाई तोड़ डाला है। यहोवा की यह वाणी है। मोआब कैसे विस्मित हो गया। हाय हाय करो, क्योंकि उसने कैसे लज्जित होकर पीठ फेरी है। इस प्रकार मोआब के चारों ओर के सब रहने वाले उसका ठट्टा करेंगे और विस्मित हो जाएँगे, क्योंकि यहोवा यो कहता है, देखो, वह उकाब सा उड़ेगा और मोआब के ऊपर अपने पंख फैलाएगा। करियोत ले लिया गया और गढ़वाले नगर दूसरों के वश में पड़ गए। उस दिन मोआबी वीरों के मन जच्चा स्त्री के से हो जाएँगे और मोआब ऐसा तितर बितर हो जाएगा कि उसका दल टूट जाएगा, क्योंकि उसने यहोवा के विरुद्ध बढ़ाई मारी है। यहोवा की यह वाणी है कि हे मोआब के रहने वाले, तेरे लिए भय और गड्ढा और फंदे ठहर गए हैं। जो कोई भय से आगे वह गड्ढे से में गिरने और जो कोई गड्ढे में से निकले वह फंदे में फंसेगा, क्योंकि मैं मोआब के दंड का दिन उस पर ले आऊँगा। यहोवा की यही वाणी है। जो भागे हुए हैं वह हेशबोन में शरण लेकर खड़े हो गए, परंतु हेशबोन से आग और सिहोन के बीच से लव निकली, जिससे मोआब देश के कोने और बलवैयों के चोंडे भस्म हो गए हैं। हे मोआब, तुझ पर हाय, कमोश की प्रजा नाश हो गई, क्योंकि तेरी स्त्री पुरुष दोनों बंधुआई में गए हैं। तो भी यहोवा की यह वाणी है कि अंत के दिनों में मैं मोआब को बंधुआई से लौटा ले आऊँगा। मोआब के दंड का वचन यही तक हुआ है। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय उनपचास। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय उनपचास। अम्मोनियों के विषय यहोवा यो कहता है, क्या इस्राएल के पुत्र नहीं है? क्या उनका कोई वारिस नहीं रहा? फिर मलकाम क्यों गाद के देश का अधिकारी हुआ और उसकी प्रजा क्यों उसके नगरों में बसने पाई है? यहोवा की यह वाणी है। ऐसे दिन आने वाले हैं कि मैं अम्मोनियों के रब्बा नाम नगर के विरुद्ध युद्ध की ललकार सुनाऊँगा और वह उजड़कर खंडहर हो जाएगा और उसकी बस्तियाँ फूंक दी जाएँगी। तब जिन लोगों ने इसराइलियों के देश को अपना लिया है, उनके देश को इसराइली अपना लेंगे। यहोवा का यही वचन है। हे हेशबोन, हाय हाय कर, क्योंकि ये नगर नाश हो रहा है।
हे रब्बा की बेटियों, चिल्लाओ और कमर में टाट बांधो, छाती पीटती हुई बाड़ों में इधर उधर दौड़ो, क्योंकि मलकाम अपने याजकों और हाकिमों समेत बंधुआई में जाएगा। हे भटकने वाली बेटी, तू अपने देश की तराइयों पर विशेष करके अपने बहुत ही उपजाऊ तराई पर क्यों फूलती है? तू क्यों यह कहकर अपने रखे हुए धन पर भरोसा रखती है कि मेरे विरुद्ध कौन चढ़ाई कर सकेगा? प्रभु सेनाओं के यहोवा की यह वाणी है। देख, मैं तेरे चारों ओर के सब रहने वालों की ओर से तेरे मन में भय उपजाने पर हूँ, और तेरे लोग अपने अपने सामने की ओर ढकेल दिए जाएँगे, और जब वे मारे मारे फिरेंगे तब कोई उन्हें इकट्ठा न करेगा। परंतु उनके बाद मैं अम्मोनियों को बंधुआई से लौटा लाऊँगा। यहोवा की यही वाणी है। एदोम के विषय सेनाओं का यहोवा यो कहता है, क्या तेमान में अब कुछ बुद्धि नहीं रही? क्या वहाँ के ज्ञानियों की युक्ति निष्फल हो गई? क्या उनकी बुद्धि जाती रही है? हे ददान के रहने वालों, भागो, लौट जाओ, वहाँ छिपकर बसो, क्योंकि जब मैं एसाव को दंड देने लगूँगा, तब उस पर भारी विपत्ति पड़ेगी। यदि दाख के तोड़ने वाले तेरे पास आते तो क्या वे कहीं कहीं दाख न छोड़ जाते? और यदि चोर रात को आते तो क्या वे जितना चाहते उतना धन लूटकर न ले जाते? क्योंकि मैंने एसाव को उधारा है। मैंने उसके छिपने के स्थानों को प्रकट किया है, यहाँ तक कि वह छिप न सका। उसके वंश और भाई और पड़ोसी सब नाश हो गए हैं, और उसका अंत हो गया है। अपने अनाथ बालकों को छोड़ जाओ, मैं उनको जिलाऊँगा, और तुम्हारी विधवाएँ मुझ पर भरोसा रखे, क्योंकि यहोवा यो कहता है, देखो, जो इसके योग्य न थे कि कटोरे में से पिए, उनको तो निश्चय पीना पड़ेगा। फिर क्या तू किसी प्रकार से निर्दोष ठहर कर बच जाएगा? तू निर्दोष ठहर कर न बचेगा। मुझे अवश्य ही पीना पड़ेगा, क्योंकि यहोवा की यह वाणी है। मैंने अपनी सौगंध खाई है कि बोस्त्रा ऐसा उजड़ जाएगा कि लोग चकित होंगे और उसकी उपमा देकर निंदा क्या करेंगे और शाप दिया करेंगे और उसके सारे गाँव सदा के लिए उजाड़ हो जाएँगे। मैंने यहोवा की ओर से समाचार सुना है, वरन जाति जाति में यह कहने को एक दूत भी भेजा गया है, इकट्ठे होकर एदोम पर चढ़ाई करो और उससे लड़ने के लिए उठो, क्योंकि मैंने तुझे जातियों में छोटा और मनुष्यों में तुच्छ कर दिया है। हे चट्टान की दरारों में बसे हुए, हे पहाड़ी की चोटी पर किला बनाने वाले, तेरे भयानक रूप और मन के अभिमान ने तुझे धोखा दिया है। चाहे तू उकाब की नाई अपना बसेरा ऊँचे स्थान पर बनाए तो भी मैं वहाँ से तुझे उतार लाऊँगा। यहोवा की यही वाणी है। एदोम यहाँ तक उजड़ जाएगा कि जो कोई उसके पास से चले वह चकित होगा और उसके सारे दुखों पर ताली बजाएगा। यहोवा का वचन यह है कि जैसी सदोम और गमोरा और उसके आसपास के नगरों के उलट जाने से उनकी दशा हुई थी, वैसी ही उनकी दशा होगी। वहाँ न कोई मनुष्य रहेगा और न कोई आदमी उसमें टिकेगा। देखो, वह सिंह की नाई यर्दन के आसपास के घने जंगलों से सदा की चराई पर चढ़ेगा और मैं उनको उनके सामने से झट भगा दूँगा। तब जिसको मैंने चुन लिया है या जिसको मैं चुन लूँ, उसको उन पर अधिकारी ठहराऊँगा। मेरे तुल्य कौन है और कौन मुझ पर मुकदमा चलाएगा? वह चरवाहा कहाँ है जो मेरा सामना कर सकेगा? देखो, यहोवा ने एदोम के विरुद्ध क्या युक्ति की है और तेमान के रहने वालों के विरुद्ध कैसी कल्पना की है। निश्चय वह भेड़ बकरियों के बच्चों को घसीट ले जाएगा। वह चराइयों को भेड़ बकरियों से निश्चय खाली कर देगा। उनके गिरने के शब्द से पृथ्वी काँप उठेगी और ऐसी चिल्लाहट मचेगी जो लाल समुद्र तक सुनाई पड़ेगी। देखो, वह उकाब की नाई निकलकर उड़ जाएगा और बोस्त्रा पर अपने पंख फैलाएगा और उस दिन एदोमी शूरवीरों का मन जच्चा स्त्री का सा हो जाएगा। दमिश्क के विषय हमात और अर्पद की आशा टूटी है, क्योंकि उन्होंने बुरा सुसमाचार सुना है, वे गल गए हैं। समुद्र पर चिंता है, वह शांत नहीं हो सकता। दमिश्क बलहीन होकर भागने को फिरती है, परंतु कपकपी ने उसे पकड़ा है। जच्चा की सी पीड़ा उसे उठी है। हाय, वह नगर, वह प्रशंसा योग्य पुरी जो मेरे हर्ष का कारण है, वह छोड़ा जाएगा। सेनाओं के यहोवा की यह वाणी है कि उसके जवान चौकों में गिराए जाएँगे और सब योद्धाओं का बोलना बंद हो जाएगा और मैं दमिश्क की शहर पनाह में आग लगाऊँगा, जिससे बेनहदद के राजभवन भस्म हो जाएँगे। केदार और हासोर के राज्यों के विषय जिन्हें बाबुल के राजा नबूकदनेस्सर ने मार लिया, यहोवा यो कहता है, उठकर केदार पर चढ़ाई करो, पूर्वियों को नाश करो, वे उनके डेरे और भेड़ बकरियाँ ले जाएँगे, उनके तंबू और सब बर्तन उठाकर ऊंटों को भी हाँक ले जाएँगे और उन लोगों से पुकार के कहेंगे, चारों ओर भय ही भय है। यहोवा की यह वाणी है, हे हासोर के रहने वालों, भागो।
दूर दूर मारे मारे फिरो, कहीं जाकर छिपके बसो, क्योंकि बाबुल के राजा नबूकदनेस्सर ने तुम्हारे विरुद्ध युक्ति और कल्पना की है। यहोवा की यह वाणी है, उठकर उस चैन से रहने वाली जाति के लोगों पर चढ़ाई करो, जो निडर रहते हैं और बिना किवाड़ और बेंडे के यो ही बसे हुए हैं। उनके ऊँट और अनगिनत गाय, बैल और भेड़ बकरियाँ लूट में जाएगी, क्योंकि मैं उनके गाल के बाल मुंडाने वालों को उड़ाकर सब दिशाओं में तितर बितर करूँगा और चारों ओर से उन पर विपत्ति लाकर डालूँगा। यहोवा की यह वाणी है, हासोर गिदड़ों का वासस्थान होगा और सदा के लिए उजाड़ हो जाएगा। वहाँ न कोई मनुष्य रहेगा और न कोई आदमी उसमें टिकेगा। यहूदा के राजा सिदकिय्याह के राज्य के आरंभ में यहोवा का यह वचन यिर्मयाह भविष्यवक्ता के पास एलाम के विषय पहुँचा। सेनाओं का यहोवा यो कहता है कि मैं एलाम के धनुष को, जो उनके पराक्रम का मुख्य कारण है, तोड़ूँगा और मैं आकाश के चारों ओर से वायु बहाकर उन्हें चारों दिशाओं की ओर यहाँ तक तितर बितर करूँगा कि ऐसी कोई जाति न रहेगी जिसमें एलामी भागते हुए न आए। मैं एलाम को उनके शत्रुओं और उनके प्राण के खोजियों के सामने विस्मित करूँगा और उन पर अपना कोप भड़काकर विपत्ति डालूँगा। और यहोवा की यह वाणी है कि तलवार को उन पर चलवाते चलवाते मैं उनका अंत कर डालूँगा और मैं एलाम में अपना सिंहासन रखकर उनके राजा और हाकिमों को नाश करूँगा। यहोवा की यही वाणी है। परंतु यहोवा की यह भी वाणी है कि अंत के दिनों में मैं एलाम को बंधुआई से लौटा ले आऊँगा। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय पचास। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय पचास। बाबुल और कसदियों के देश के विषय में यहोवा ने यिर्मयाह भविष्यवक्ता के द्वारा यह वचन कहा, जातियों में बताओ, सुनाओ और झंडा खड़ा करो, सुनाओ, मत छिपाओ कि बाबुल ले लिया गया है। बेल देवता का मुँह काला हो गया, मर्दोक विस्मित हो गया, बाबुल की प्रतिमाएँ लज्जित हुई और उनकी बेडौल मूर्तें विस्मित हो गई, क्योंकि उत्तर दिशा से एक जाति उस पर चढ़ाई करके उसके देश को यहाँ तक उजाड़ कर देगी कि क्या मनुष्य, क्या पशु, उसमें कोई भी न रहेगा, सब भाग जाएँगे। यहोवा की यह वाणी है कि उन दिनों में इस्राएली और यहूदा एक संग आएँगे, वे रोते हुए अपने परमेश्वर को ढूँढने के लिए चले आएँगे। वे सिय्योन की ओर मुँह किए हुए उसका मार्ग पूछते और आपस में यह कहते आएँगे कि आओ, हम यहोवा से मेल कर ले।
उसके साथ ऐसी वाचा बांधे जो कभी भूली न जाए, परंतु सदा स्थिर रहे। मेरी प्रजा खोई हुई भेड़ है। उनके चरवाहों ने उनको भटका दिया है और पहाड़ों पर भटकाया है। वे पहाड़ पहाड़ और पहाड़ी पहाड़ी घूमते घूमते अपने बैठने के स्थान को भूल गई है। जितनों ने उन्हें पाया, वे उनको खा गए और उनके सताने वालों ने कहा, इसमें हमारा कुछ दोष नहीं, क्योंकि उन्होंने यहोवा के विरुद्ध पाप किया है, जो धर्म का आधार है और उनके पूर्वजों का आश्रय था। बाबुल के बीच में से भागो। कसदियों के देश से जैसे बकरे अपने झुंड के अगुवे होते हैं, वैसे ही निकल आओ। क्योंकि देखो, मैं उत्तर के देश से बड़ी जातियों को उभार कर उनकी मंडली बाबुल पर चढ़ा ले आऊँगा, और वे उसके विरुद्ध पांति बांधेंगे, और उसी दिशा से वह ले लिया जाएगा। उसके तीर चतुर्वीर के से होंगे, उनमें से कोई अकारथ न जाएगा, और कसदियों का देश ऐसा लूटेगा कि सब लूटने वालों का पेट भर जाएगा। यहोवा की यही वाणी है। हे मेरे भाग के लूटने वालों, तुम जो मेरी प्रजा पर आनंद करते और हुलसते हो और घास चरने वाली बछिया की नाई उछलते और बलवंत घोड़ों के समान हिनहिनाते हो, तुम्हारी माता अत्यंत लज्जित होगी और तुम्हारी जननी का मुँह काला होगा, क्योंकि वह सब जातियों में नीच होगी, वह जंगल और मरु और निर्जल देश हो जाएगी। यहोवा के क्रोध के कारण वह देश निर्जल रहेगा, वह उजाड़ ही उजाड़ होगा। जो कोई बाबुल के पास से चलेगा, वह चकित होगा और उसके सब दुख देखकर ताली बजाएगा। हे सब धनुर्धारियों, बाबुल के चारों ओर उसके विरुद्ध पांति बांधो, उस पर तीर चलाओ, उसे मत रख छोड़ो, क्योंकि उसने यहोवा के विरुद्ध पाप किया है। चारों ओर से उस पर ललकारो, उसने हार मानी, उसके कोट गिराए गए, उसकी शहरपनाह ढाई गई, क्योंकि यहोवा उससे अपना बदला लेने पर है। सो तुम भी उससे अपना अपना बदला लो, जैसा उसने किया है वैसा ही तुम भी उससे करो। बाबुल में से बोने वाले और काटने वाले दोनों का नाश करो। वे दुखदाई तलवार के डर के मारे अपने अपने लोगों की ओर फिरे और अपने अपने देश को भाग जाए।
इसराइल भगाई हुई भेड़ है, सिंहों ने उसको भगा दिया है। पहले तो अश्शूर के राजा ने उसको खा डाला और तब बाबुल के राजा नबूकदनेस्सर ने उसकी हड्डियों को तोड़ दिया है। इस कारण इसराइल का परमेश्वर सेनाओं का यहोवा यो कहता है, देखो, जैसे मैंने अश्शूर के राजा को दंड दिया था, वैसे ही अब देश समेत बाबुल के राजा को दंड दूँगा। मैं इसराइल को उसकी चराई में लौटा लाऊँगा और वह कर्मेल और बाशान में फिर चरेगा और एप्रैम के पहाड़ों पर और गिलाद में फिर भरपेट खाने पाएगा। यहोवा की यह वाणी है कि उन दिनों में इसराइल का अधर्म ढूँढने पर भी नहीं मिलेगा और यहूदा के पाप खोजने पर भी नहीं मिलेंगे, क्योंकि जिन्हें मैं बचाऊँगा उनके पाप भी क्षमा कर दूँगा। तू मरातैम देश और पकोद नगर के निवासियों पर चढ़ाई कर, मनुष्य को तो मार डाल और धन का सत्यानाश कर। यहोवा की यह वाणी है, और जो जो आज्ञा मैं तुझे देता हूँ उन सबों के अनुसार कर। सुनो, उस देश में युद्ध और सत्यानाश का सा शब्द होगा। जो हथौड़ा सारी पृथ्वी के लोगों को चूर चूर करता था, वह कैसा काट डाला गया है। बाबुल सब जातियों के बीच में कैसा उजाड़ हो गया है। हे बाबुल, मैंने तेरे लिए फंदा लगाया और तू अनजाने उसमें फंस भी गया। तू ढूंढकर पकड़ा गया है, क्योंकि यहोवा का विरोध करता था। प्रभु सेनाओं के यहोवा ने अपने शस्त्रों का घर खोलकर अपने क्रोध प्रकट करने का सामान निकाला है, क्योंकि सेनाओं के प्रभु यहोवा को कसदियों के देश में एक काम करना है। पृथ्वी की छोर से आओ और उसकी बखरियों को खोलो, उसको ढेर ही ढेर बना दो, ऐसा सत्यानाश करो कि उसमें कुछ भी न बचे रहे। उसके सब बैलों को नाश करो, वे घात होने के स्थान में उतर जाए। उन पर हाय, क्योंकि उनके दंड पाने का दिन आ पहुँचा है। सुनो, बाबुल के देश में से भागने वालों का सा बोल सुनाई पड़ता है, जो सिय्योन में यह समाचार देने को दौड़े आते हैं कि हमारा परमेश्वर यहोवा अपने मंदिर का बदला ले रहा है। सब धनुर्धारियों को बाबुल के विरुद्ध इकट्ठे करो, उसके चारों ओर छावनी डालो, कोई जन भागकर निकलने न पाए, उसके काम का बदला उसे देओ। जैसा उसने किया है ठीक वैसा ही उसके साथ करो, क्योंकि उसने यहोवा इस्राएल के पवित्र के विरुद्ध अभिमान किया है। इस कारण उसके जवानों चौकों में गिराए जाएँगे और योद्धाओं का बोल बंद हो जाएगा। यहोवा की यही वाणी है।
प्रभु सेनाओं के यहोवा की यह वाणी है। हे अभिमानी, मैं तेरे विरुद्ध हूँ, तेरे दंड पाने का दिन आ गया है। अभिमानी ठोकर खाकर गिरेगा और कोई उसे फिर न उठाएगा, और मैं उसके नगरों में आग लगाऊँगा, जिससे उसके चारों ओर सब कुछ भस्म हो जाएगा। सेनाओं का यहोवा यो कहता है, इसराइल और यहूदा दोनों बराबर पीसे हुए हैं, और जिन्होंने उनको बंधुआ किया वे उन्हें पकड़े रखते हैं और जाने नहीं देते। उनका छुड़ाने वाला सामर्थ्य है। सेनाओं का यहोवा यही उसका नाम है। वह उनका मुकदमा भली भांति लड़ेगा कि पृथ्वी को चैन दे, परंतु बाबुल के निवासियों को व्याकुल करे। यहोवा की यह वाणी है। कसदियों और बाबुल के हाकिम, पंडित आदि सब निवासियों पर तलवार चलेगी। बड़ा बोल बोलने वालों पर तलवार चलेगी और वे मूर्ख बनेंगे। उसके शूरवीरों पर भी तलवार चलेगी और वे विस्मित हो जाएँगे। उसके सवारों और रथियों पर और सब मिले जुले लोगों पर भी तलवार चलेगी और वे स्त्रिय बन जाएँगे। उनके भंडारों पर तलवार चलेगी और वे लुट जाएँगे। उसके जलाशयों पर सूखा पड़ेगा और वे सूख जाएँगे, क्योंकि वह खुदी हुई मूर्तों से भरा हुआ देश है और वे अपनी भयानक प्रतिमाओं पर बावले हैं। इसलिए निर्जल देश के जंतु सियारों के संग मिलकर वहाँ बसेंगे और शुतुरमुर्ग उसमें वास करेंगे और वह फिर सदा तक बसाया न जाएगा, न युग युग उसमें कोई वास कर सकेगा। यहोवा की यह वाणी है कि सदोम और गमोरा और उसके आसपास के नगरों की जैसी दशा उस समय हुई थी, जब परमेश्वर ने उनको उल्टा दिया था, वैसी ही दशा बाबुल की भी होंगी, यहाँ तक कि कोई मनुष्य उसमें न रह सकेगा और न कोई आदमी उसमें टिकेगा। सुनो, उत्तर दिशा से एक देश के लोग आते हैं और पृथ्वी की छोर से एक बड़ी जाति और बहुत से राजा उठकर चढ़ाई करेंगे। वे धनुष और बर्छी पकड़े हुए हैं। वे क्रूर और निर्दय है। वे समुद्र की नाई गरजेंगे और घोड़ों पर चढ़े हुए तुझ बाबुल की बेटी के विरुद्ध पांति बांधे हुए युद्ध करने वालों की नाई आएँगे। उनका समाचार सुनते ही बाबुल के राजा के हाथ पाँव ढीले पड़ गए और उसको जच्चा की सी पीड़ा उठी। सुनो, वह सिंह की नाई आएगा, जो यर्दन के आसपास के घने जंगल में निकलकर दृढ़ भेड़शाले पर चढ़े, परंतु मैं उनको उसके सामने से झट भगा दूँगा। वह जिसको मैं चुन लूँ, उसी को उन पर अधिकारी ठहराऊँगा। देखो, मेरे तुल्य कौन है? कौन मुझ पर मुकदमा चलाएगा? वह चरवाहा कहाँ है जो मेरा सामना कर सके? सो सुनो कि यहोवा ने बाबुल के विरुद्ध क्या युक्ति की है और कसदियों के देश के विरुद्ध कौन सी कल्पना की है। निश्चय वह भेड़ बकरियों के बच्चों को घसीट ले जाएगा। निश्चय वह उनकी चराइयों को भेड़ बकरियों से खाली कर देगा। बाबुल के लूट लिए जाने के शब्द से पृथ्वी कांप उठी है और उसकी चिल्लाहट जातियों में सुनाई पड़ती है। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय इक्यावन। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय इक्यावन। यहोवा यो कहता है, मैं बाबुल के और लेबकामय के रहने वालों के विरुद्ध एक नाश करने वाली वायु चलाऊँगा और मैं बाबुल के पास ऐसे लोगों को भेजूँगा जो उसको फटक फटक कर उड़ा देंगे और इस रीति उसके देश को सुनसान करेंगे और विपत्ति के दिन चारों ओर से उसके विरुद्ध होंगे। धनुर्धारी के विरुद्ध और जो अपना झिलम पहने है, धनुर्धारी धनुष चढ़ाए हुए उठे। उसके जवानों से कुछ कोमलता न करना। उसकी सारी सेना को सत्यानाश करो। कसदियों के देश में मरे हुए और उसकी सड़कों में छिदे हुए लोग गिरेंगे, क्योंकि यद्यपि इसराइल और यहूदा के देश इसराइल के पवित्र के विरुद्ध किए हुए पापों से भरपूर हो गए हैं, तो भी उनके परमेश्वर सेनाओं के यहोवा ने उनको त्याग नहीं दिया। बाबुल में से भागो, अपना अपना प्राण बचाओ, उसके अधर्म में भागी होकर तुम भी न मिट जाओ, क्योंकि यह यहोवा के बदला लेने का समय है, वह उसको बदला देने पर है। बाबुल यहोवा के हाथ में सोने का कटोरा था, जिससे सारी पृथ्वी के लोग मतवाले होते थे। जाति जाति के लोगों ने उसके दाख मधु में से पिया, इस कारण वे भी बावले हो गए। बाबुल अचानक ले ली गई और नाश की गई है। उसके लिए हाय हाय करो, उसके घावों के लिए बलसान औषधि लाओ, संभव है वह चंगी हो सके। हम बाबुल का इलाज करते तो थे, परंतु वह चंगी नहीं हुई। सो आओ, हम उसको तजकर अपने अपने देश को चले जाए, क्योंकि उस पर किए हुए न्याय का निर्णय आकाश वरन स्वर्ग तक भी पहुँच गया है। यहोवा ने हमारे धर्म के काम प्रकट किए हैं। सो आओ, हम सिय्योन में अपने परमेश्वर यहोवा के काम का वर्णन करें।
तीरों को पयन्ना करो, ढाले थामे रहो, क्योंकि यहोवा ने मादी राजाओं के मन को उभारा है। उसने बाबुल को नाश करने की कल्पना की है, क्योंकि यहोवा अर्थात उसके मंदिर का यही बदला है। बाबुल की शहर पनाह के विरुद्ध झंडा खड़ा करो, बहुत पहरुए बैठाओ, घात लगाने वालों को बैठाओ, क्योंकि यहोवा ने बाबुल के रहने वालों के विरुद्ध जो कुछ कहा था, वह अब करने पर है, वरन किया भी है। हे बहुत जलाशयों के बीच बसी हुई और बहुत भंडार रखने वाली, तेरा अंत आ गया, तेरे लोभ की सीमा पहुँच गई है। सेनाओं के यहोवा ने अपनी ही शपथ खाई है कि निश्चय मैं तुझको टिड्डियों के समान अनगिनत मनुष्यों से भर दूँगा और वे तेरे विरुद्ध ललकारेंगे। उसी ने पृथ्वी को अपने सामर्थ्य से बनाया और जगत को अपनी बुद्धि से स्थिर किया और आकाश को अपनी प्रवीणता से तान दिया है। जब वह बोलता है, तब आकाश में जल का बड़ा शब्द होता है। वह पृथ्वी की छोर से कुहरा उठाता है। वह वर्षा के लिए बिजली बनाता और अपने भंडार में से पवन निकाल ले आता है। सब मनुष्य पशु सही ज्ञान रहित है। सब सोनारों को अपनी खोदी हुई मूर्तों के कारण लज्जित होना पड़ेगा, क्योंकि उनकी ढाली हुई मूर्तें धोखा देने वाली है और उनके कुछ भी सांस नहीं चलती। वे तो व्यर्थ और ठट्टे ही के योग्य है। जब उनके नाश किए जाने का समय आएगा, तब वे नाश ही होंगी। परंतु जो याकूब का निज भाग है, वह उनके समान नहीं। वह तो सबका बनाने वाला है, और इस्राएल उनका निज भाग है। उसका नाम सेनाओं का यहोवा है। तू मेरा फरसा और युद्ध के लिए हथियार ठहराया गया है। तेरे द्वारा मैं जाति जाति को तीतर बीतर करूँगा और तेरे ही द्वारा राज्य राज्य को नाश करूँगा। तेरे ही द्वारा मैं सवार समेत घोड़ों को टुकड़े टुकड़े करूँगा। तेरे ही द्वारा रथी समेत रथ को भी टुकड़े टुकड़े करूँगा। तेरे ही द्वारा मैं स्त्री पुरुष दोनों को टुकड़े टुकड़े करूँगा। तेरे ही द्वारा मैं बूढ़े और लड़के दोनों को टुकड़े टुकड़े करूँगा और जवान पुरुष और जवान स्त्री दोनों को मैं तेरे ही द्वारा टुकड़े टुकड़े करूँगा। तेरे ही द्वारा मैं भेड़ बकरियों समेत चरवाहे को टुकड़े टुकड़े करूँगा। तेरे ही द्वारा मैं किसान और उसके जोड़े बैलों को भी टुकड़े टुकड़े करूँगा। अधिपतियों और हाकिमों को भी मैं तेरे ही द्वारा टुकड़े टुकड़े करूँगा। मैं बाबुल को और सारे कसदियों को भी उन सब बुराइयों का बदला दूँगा, जो उन्होंने तुम लोगों के सामने सिय्योन में किए है। यहोवा की यही वाणी है।
हे नाश करने वाले पहाड़, जिसके द्वारा सारी पृथ्वी नाश हुई है, यहोवा की यह वाणी है कि मैं तेरे विरुद्ध हूँ और हाथ बढ़ाकर तुझे ढांगों पर से लुढ़का दूँगा और चला हुआ पहाड़ बनाऊँगा। लोग तुझसे न तो घर के कोने के लिए पत्थर लेंगे और न नेव के लिए, क्योंकि तू सदा उजाड़ रहेगा। यहोवा की यह वाणी है। देश में झंडा खड़ा करो जाति जाति में नरसिंगा फूको, उसके विरुद्ध जाति जाति को तैयार करो। आरारात, मिन्नी और अश्कनज नाम राज्यों को उसके विरुद्ध बुलाओ, उसके विरुद्ध सेनापति भी ठहराओ। घोड़ों को शिखर वाली टिड्डियों के समान अनगिनत चढ़ा ले आओ। उसके विरुद्ध जातियों को तैयार करो। मादी राजाओं को उसके अधिपतियों सब हाकिमों सहित और उस राज्य के सारे देश को तैयार करो। यहोवा ने विचार किया है कि वह बाबुल देश को ऐसा उजाड़ करे कि उसमें कोई भी न रहे। इसलिए पृथ्वी कांपती है और दुखित होती है। बाबुल के शूरवीर गढ़ों में रहकर लड़ने से इनकार करते हैं। उनकी वीरता जाती रही है और यह देखकर कि उनके वासस्थानों में आग लग गई है, वे स्त्री बन गए हैं। उनके फाटकों के बेंडे तोड़े गए हैं। एक हरकारा दूसरे हरकारे से और एक समाचार देने वाला दूसरे समाचार देने वाले से मिलकर और बाबुल के राजा को यह समाचार देने के लिए दौड़ेगा कि तेरा नगर चारों ओर से ले लिया गया है और घाट शत्रुओं के वश में हो गए हैं। ताल भी सुखाए गए हैं और योद्धा घबरा उठे हैं, क्योंकि इसराइल का परमेश्वर सेनाओं का यहोवा यो कहता है, बाबुल की बेटी दावते समय के खलिहान के समान है। थोड़े ही दिनों में उसकी कटनी का समय आएगा। बाबुल के राजा नबूकदनेस्सर ने मुझको खा लिया, मुझको पीस डाला। उसने मुझे छूछे बर्तन के समान कर दिया। उसने मगरमच्छ की नाई मुझको निगल लिया है और मुझको स्वादिष्ट भोजन जानकर अपना पेट मुझसे भर लिया है। उसने मुझको बरबस निकाल दिया है। सियोन की रहने वाली कहेगी कि जो उपद्रव मुझ पर और मेरे शरीर पर हुआ है, वह बाबुल पर पलट जाए। और यरूशलेम कहेगी कि मुझमें की हुई हत्याओं का दोष कसदियों के देश के रहने वालों पर लगे। इसलिए यहोवा कहता है, मैं तेरा मुकदमा लड़ूँगा और तेरा बदला लूँगा। मैं उसके ताल को और उसके सोतों को सुखा दूँगा और बाबुल खंडहर और गिदड़ों का वासस्थान होगा और लोग उसे देखकर चकित होंगे और ताली बजाएँगे और उसमें कोई न रहेगा। लोग एक संग ऐसे गरजेंगे और गुर्राएँगे जैसे युवा सिंह व सिंह के बच्चे आहेर पर करते हैं। परंतु जब जब वे उत्तेजित हो, तब मैं जेवनार तैयार करके उन्हें ऐसा मतवाला करूँगा कि वे हुलसकर सदा की नींद में पड़ेंगे और कभी न जागेंगे। यहोवा की यही वाणी है। मैं उनको भेड़ों के बच्चों और मेंढों और बकरों की नाई घात करा दूँगा। शेशक जिसकी प्रशंसा सारे पृथ्वी पर होती थी, कैसे ले लिया गया, वह कैसे पकड़ा गया? बाबुल जातियों के बीच कैसे सुनसान हो गया है? बाबुल के ऊपर समुद्र चढ़ गया है और वह उसकी बहुत सी लहरों में डूब गया है। उसके नगर उजड़ गए, उसका देश निर्जन और निर्जल हो गया है। उसमें कोई मनुष्य नहीं रहता और उसमें से होकर कोई आदमी नहीं चलता। मैं बाबुल में बेल को दंड दूँगा और उसने जो कुछ निगल लिया है वह उसके मुँह से उगलाऊँगा। जातियों के लोग फिर उसकी ओर ताता बांधे हुए न चलेंगे। बाबुल की शहरपनाह गिराई जाएगी। हे मेरी प्रजा, उसमें से निकल आओ। अपने अपने प्राण को यहोवा के भड़के हुए कोप से बचाओ। जब उड़ती हुई बात उस देश में सुनी जाए, तब तुम्हारा मन न घबराए, और जो उड़ती हुई चर्चा पृथ्वी पर सुनी जाएगी, तुम उससे न डरना। उसके एक वर्ष बाद एक और बात उड़ती हुई आएगी, तब उसके बाद दूसरे वर्ष में एक और बात उड़ती हुई आएगी, और उस देश में उपद्रव होगा, और एक हाकिम दूसरे के विरुद्ध होगा। इसलिए देख, वे दिन आते हैं जब मैं बाबुल की खुदी हुई मूर्तों पर दंड की आज्ञा दूँगा। उस सारे देश के लोगों का मुँह काला हो जाएगा, और उसके सब मारे हुए लोग उसी में पड़े रहेंगे। तब स्वर्ग और पृथ्वी के सारे निवासी बाबुल पर जय जयकार करेंगे, क्योंकि उत्तर दिशा से नाश करने वाले उस पर चढ़ाई करेंगे। यहोवा की यही वाणी है। जैसे बाबुल ने इसराइल के लोगों को मारा, वैसे ही सारे देश के लोग उसी में मार डाले जाएँगे। हे तलवार से बचे हुए, भागो, खड़े मत रहो। यहोवा को दूर से स्मरण करो और यरूशलेम की भी सुधि लो। हम व्याकुल है, क्योंकि हमने अपनी नाम धराई सुनी है। यहोवा के पवित्र भवन में विधर्मी घुस आए हैं, इस कारण हम लज्जित है। सो देखो, यहोवा की यह वाणी है, ऐसे दिन आने वाले हैं कि मैं उसकी खुदी हुई मूर्तों पर दंड भेजूँगा और उसके सारे देश के लोग घायल होकर कराहते रहेंगे। चाहे बाबुल ऐसा ऊँचा बन जाए कि आकाश से बातें करे और उसके ऊँचे गढ़ और भी दृढ़ किए जाए, तो भी मैं उसे नाश करने के लिए लोगों को भेजूँगा। यहोवा की यही वाणी है।
बाबुल से चिल्लाहट का शब्द सुनाई पड़ता है। कसदियों के देश से सत्यानाश का बड़ा कोलाहल सुनाई देता है, क्योंकि यहोवा बाबुल को नाश कर रहा है और उसके बड़े कोलाहल को बंद कर रहा है। इससे उनका कोलाहल महासागर का सा सुनाई देता है। बाबुल पर भी नाश करने वाले चढ़ाए हैं और उसके शूरवीर पकड़े गए हैं और उनके धनुष तोड़ डाले गए, क्योंकि यहोवा बदला देने वाला परमेश्वर है। वह अवश्य ही बदला लेगा। मैं उसके हाकिमों, पंडितों, अधिपतियों, रईसों और शूरवीरों को ऐसा मतवाला करूँगा कि वे सदा की नींद में पड़ेंगे और फिर न जागेंगे। सेनाओं के यहोवा, जिसका नाम राजाधिराज है, उसकी यही वाणी है। सेनाओं का यहोवा यो भी कहता है, बाबुल की चौड़ी शहर पनाह नेव से ढाई जाएगी और उसके ऊँचे फाटक आग लगाकर जलाए जाएँगे और उसमें राज्य राज्य के लोगों का परिश्रम व्यर्थ ठहरेगा और जातियों का परिश्रम आग का कौर हो जाएगा और वे थक जाएँगे। यहूदा के राजा सिदकिय्याह के राज्य के चौथे वर्ष में जब उसके साथ सरायाह भी बाबुल को गया था, जो नेरिय्याह का पुत्र और महसेयाह का पोता और राजभवन का अधिकारी भी था, तब यिर्मयाह भविष्यवक्ता ने उसको ये बातें बताई, अर्थात ये सब बातें जो बाबुल पर पड़ने वाली विपत्ति के विषय लिखी हुई है, उन्हें यिर्मयाह ने पुस्तक में लिख दिया। और यिर्मयाह ने सरायाह से कहा, जब तू बाबुल में पहुँचे तब अवश्य ही ये सब वचन पढ़ना और यह कहना, हे यहोवा, तूने तो इस स्थान के विषय में यह कहा है कि मैं इसे ऐसा मिटा दूँगा कि इसमें क्या मनुष्य क्या पशु कोई भी न रहेगा, वरन यह सदा उजाड़ पड़ा रहेगा। और जब तू इस पुस्तक को पढ़ चुके तब इसे एक पत्थर के संग बांधकर परात महानद के बीच में फेंक देना और यह कहना, यो ही बाबुल डूब जाएगा और मैं उस पर ऐसी विपत्ति डालूँगा कि वह फिर कभी न उठेगा। यो उसका सारा परिश्रम व्यर्थ ही ठहरेगा और वे थके रहेंगे। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय बावन। यिर्मयाह भविष्यवक्ता की पुस्तक अध्याय बावन। जब सिदकिय्याह राज्य करने लगा तब वह इक्कीस वर्ष का था और यरूशलेम में ग्यारह वर्ष तक राज्य करता रहा।
उसकी माता का नाम हमूतल था, जो लिब्नावासी यिर्मयाह की बेटी थी, और उसने यहोयाकीम के सब कामों के अनुसार वही किया जो यहोवा की दृष्टि में बुरा है। निश्चय यहोवा के कोप के कारण यरूशलेम और यहूदा की ऐसी दशा हुई कि अंत में उसने उनको अपने सामने से दूर कर दिया और सिदकिय्याह ने बाबुल के राजा से बलवा किया और उसके राज्य के नब्बे वर्ष के दसवें महीने के दसवें दिन को बाबुल के राजा नबूकदनेस्सर ने अपनी सारी सेना लेकर यरूशलेम पर चढ़ाई की और उसने उनके पास छावनी करके उसके चारों ओर किला बनाया। यो नगर घेरा गया और सिदकिय्याह राजा के ग्यारहवें वर्ष तक घिरा रहा। चौथे महीने के नौवें दिन से नगर में महँगी यहाँ तक बढ़ गई कि लोगों के लिए कुछ रोटी न रही। तब नगर की शहर पनाह में दरार की गई और दोनों भीतों के बीच जो फाटक राजा की बारी से निकट था, उससे सब योद्धा भागकर रात ही रात नगर से निकल गए और अराबा का मार्ग लिया। उस समय कसदी लोग नगर को घेरे हुए थे, परंतु उनकी सेना ने राजा का पीछा किया और उसको यरीहो के पास के अराबा में जा पकड़ा। तब उसकी सारी सेना उसके पास से तीतर बीतर हो गई। सो वे राजा को पकड़कर हमात देश के रिबला में बाबुल के राजा के पास ले गए और वहाँ उसने उसके दंड की आज्ञा दी। बाबुल के राजा ने सिदकिय्याह के पुत्रों को उसके सामने घात किया और यहूदा के सारे हाकिमों को भी रिबला में घात किया। फिर बाबुल के राजा ने सिदकिय्याह की आँखों को फुड़वा डाला और उसको बेड़ियों से जकड़कर बाबुल तक ले गया और उसको बंदीगृह में डाल दिया। सो वह मृत्यु के दिन तक वही रहा। फिर उसी वर्ष अर्थात बाबुल के राजा नबूकदनेस्सर के राज्य के उन्नीसवें वर्ष के पाँचवें महीने के दसवें दिन को जल्लादों का प्रधान नबूजरदान जो बाबुल के राजा के सन्मुख खड़ा रहता था, यरूशलेम में आया और उसने यहोवा के भवन और राजभवन और यरूशलेम के सब बड़े बड़े घरों को आग लगवाकर फुंकवा दिया और कसदियों की सारी सेना ने जो जल्लादों के प्रधान के संग थी, यरूशलेम के चारों ओर की सब शहर पनाह को ढा दिया और जल्लादों का प्रधान नबूजरदान कंगाल लोगों में से कितनों को और जो लोग नगर में रह गए थे और जो लोग बाबुल के राजा के पास भाग गए थे और जो कारीगर रह गए थे, उन सबको बंधुआ करके ले गया। परंतु देहात के कंगाल लोगों में से कितनों को जल्लादों के प्रधान नबूजरदान ने दाख की बारियों की सेवा और किसानी करने को छोड़ दिया और यहोवा के भवन में जो पीतल के खंभे थे और कुर्सियों और पीतल के हौज जो यहोवा के भवन में थे, उन सबों को कसदी लोग तोड़कर उनका पीतल बाबुल को ले गए और हांडियों, फावड़ियों, कैंचियों, कटोरों, धूपदानों, निदान पीतल के और सब पात्रों को जिनसे लोग सेवा टहल करते थे, वे ले गए। और तसल्लों, करछों, कटोरियों, हंडियों, दिवटों, धूपदानों और कटोरों में से जो कुछ सोने का था, उनके सोने को और जो कुछ चांदी का था, उनकी चांदी को भी जल्लादों का प्रधान ले गया। दोनों खंबे एक हौज और पीतल के बारहों बैल जो पायों के नीचे थे, उन सबको सुलेमान राजा ने यहोवा के भवन के लिए बनाया था और इन सबका पीतल तौल से बाहर था। जो खंबे थे, उनमें से एक एक की ऊंचाई अठारह हाथ और घेरा बारह हाथ और मोटाई चार अंगुली की थी और वे खोखले थे। एक एक की कंगनी पीतल की थी और एक एक कंगनी की ऊंचाई पाँच हाथ की थी और उस पर चारों ओर जो जाली और अनार बने थे, वे सब पीतल के थे। कंगनियों के चारों अंगनों पर छियानवे अनार बने थे और जाली के ऊपर चारों ओर एक सौ अनार थे। और जल्लादों के प्रधान ने सरायाह महायाजक और उसके नीचे के सपन्याह याजक और तीनों डेवड़ीदारों को पकड़ लिया और नगर में से उसने एक खोजा पकड़ लिया, जो योद्धाओं के ऊपर ठहरा था। और जो पुरुष राजा के सन्मुख रहा करते थे, उनमें से सात जन जो नगर में मिले और सेनापति का मुंशी जो साधारण लोगों को सेना में भर्ती करता था, और साधारण लोगों में से साठ पुरुष जो नगर में मिले, इन सबको जल्लादों का प्रधान नबूजरदान रिबला में बाबुल के राजा के पास ले गया। तब बाबुल के राजा ने उन्हें हमात देश के रिबला में ऐसा मारा कि वे मर गए। सो यहूदी अपने देश से बंधुए होकर चले गए। जिन लोगों को नबूकदनेस्सर बंधुआ करके ले गया, सो ये है, अर्थात उसके राज्य के सातवें वर्ष में तीन हज़ार तेईस यहूदी। फिर अपने राज्य के अठारहवें वर्ष में नबूकदनेस्सर यरूशलेम से आठ सौ बत्तीस प्राणियों को बंधुआ करके ले गया। फिर नबूकदनेस्सर के राज्य के तेईसवें वर्ष में जल्लादों का प्रधान नबूजरदान सात सौ पैतालीस यहूदी जनों को बंधुए करके ले गया। सब प्राणी मिलकर चार हज़ार छह सौ हुए। फिर यहूदा के राजा यहोयाकीन की बंधुआई के सैतीसवें वर्ष में, अर्थात जिस वर्ष बाबुल का राजा एबिल मरोदक राजगद्दी पर विराजमान हुआ, उसी के बारहवें महीने के पच्चीसवें दिन को उसने यहूदा के राजा यहोयाकीन को बंदीगृह से निकालकर बड़ा पद दिया और उससे मधुर मधुर वचन कहकर जो राजा उसके साथ बाबुल में बंधे हुए थे, उनके सिंहासनों से उसके सिंहासन को अधिक ऊँचा किया और उसके बंदीगृह के वस्त्र बदल दिए और वह जीवन भर नित्य राजा के सन्मुख भोजन करता रहा और प्रतिदिन के खर्च के लिए बाबुल के राजा के यहाँ से उसको नित्य कुछ मिलने का प्रबंध हुआ। यह प्रबंध उसकी मृत्यु के दिन तक उसके जीवन भर लगातार बना रहा।